Hello everyone, welcome to my channel PROMOTION WITH ASHOK। तो फ्रेंड्स, आज हम बैंक PROMOTION एग्जाम में LETTER OF CREDIT करेंगे। ओके, तो इसमें फ्रेंड्स हम देखेंगे कि LC क्या होती है, डिफरेंट टाइप की LC कौन-कौन सी हैं, इनको टर्म्स है ना, इंटरनेशनल कमर्शियल, कमर्शियल टर्म्स क्या होते हैं, और साथ ही साथ में यूसी पीडीसी 600 के बारे में भी डिटेल में हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है फ्रेंड्स। ओके, और इसमें फ्रेंड्स देखिए LC जो मैं पढ़ाऊँगा ना, ये मतलब, अ, इतना पढ़ाऊँगा कि आपका मतलब बैंक के PROMOTION के पॉइंट ऑफ व्यू से काम हो जाए। पर फिर भी यदि मान लीजिए आपको LC पर ना जैसे, अ, बहुत एक डीप अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत हो, मान लेते हैं कि जैसे कई बार इन कुछ इन बातों से आपको हो सकता है ना पूरी तरह से सेटिस्फाई हो, कुछ बातें ऐसी हों जो कि आपके मन में रह जाएँ, तो उसके लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि, अ, इस चैनल का डिस्क्रिप्शन चेक करिएगा, वहाँ पर LC के लगभग 4-5 पार्ट जो है, अ, का वीडियो का लिंक दिया होगा। बीएफएम में पढ़ते हैं हम लोग, सीआईबी के बीएफएम में, तो उन लिंक के थ्रू अगर आप पढ़ोगे तो मतलब अगर मान लीजिए जैसे रिसर्च करनी है ना, जैसे बोलते हैं कि सर इतने में अच्छा नहीं लगा, पूरा डिटेल में जाननी है, बहुत डेप्थ में जानना है, तो अगर आपको डेप्थ देखनी है तो उन वीडियो के थ्रू जा सकते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा कि PROMOTION के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि ना, ना छोड़ी हो, मतलब आपको ना कवर की, करके दिया हो, सारी चीज़ें कवर की हैं, काम भी हो जाएगा। लेकिन एक जो एक्चुअल जो, अ, डीप एनालिसिस होती है वो उन्हीं वीडियोज में मिलेंगी। यहाँ पर जो है हम कवर सारी चीज़ें करेंगे, लेकिन उतनी गहराई में जा करके नहीं करेंगे, क्योंकि उतनी गहराई में यहाँ पर उतरने की ज़रूरत आपके PROMOTION के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। जैसे LETTER OF CREDIT में जनरली LETTER OF CREDIT क्या होता है, इससे क्वेश्चंस कम ही पूछे जाते हैं। लेकिन अगर आप, अ, ये जो डीप वाले वीडियो हैं इसमें पहला पार्ट देखो तो पूरा LC ही डिटेल में समझाई गई कि LC होती क्या है, कैसे बनती है, कैसे, अ, मतलब जो है आगे बढ़ती है, वो पूरा प्रोसेस डिटेल में चर्चा की गई है। तो वो आपकी मर्जी पर है, अगर आप चाहें। मैं रिकमेंड करता हूँ आप इसे देख लीजिए, आपका बैंक PROMOTION का काम 100% हो जाएगा, इससे बाहर कुछ जाने वाला नहीं है। पर फिर भी यदि आप जो है मतलब एक होता है ना रिसर्च स्कॉलर होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज चाहिए ही होती है, अगर आप उसमें से हैं तो प्लीज़ जो है जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है इसको देख लीजिए पूरा, और आफ्टर दैट उसको भी देखिए, तो आपको बहुत गहराई से LETTER OF CREDIT समझ में आएगा। ओके, बहुत अच्छा लेक्चर है, काफ़ी पॉपुलर भी है, अ, मतलब जो है इंटरनेट पर अगर LETTER OF CREDIT के बारे में अगर आप देखोगे तो ठीक है। तो देखिए LETTER OF CREDIT होता क्या है, तो an LC is defined as an undertaking issued by bank on behalf of importer. देखिए बहुत सारे टर्म, बहुत सारे टर्म आपको इसमें आएंगे, हर एक टर्म का मतलब होगा और सारे टर्म को यहाँ तो मतलब यहाँ जा करके इसकी डेफिनेशन खत्म हो रही है ना, और हर जगह जो रेड है ये टर्म है, इनको समझना जरूरी है। तो LETTER OF CREDIT क्या होती है, एक अंडरटेकिंग होती है, ठीक है। उसके बाद में ये कौन करता है, जिसको इशू कौन करता है, बैंक करता है, यानी LC कौन इशू करेगा, बैंक इशू करेगा। ये क्या है, एक अंडरटेकिंग है। क-, किसके बिहाफ पर अंडरटेकिंग देता है बैंक, इंपोर्टर के बिहाफ पर या बायर के बिहाफ पर, इंपोर्टर कहिए या बायर कहिए। जैसे आपको मान लीजिए विदेश से जो है क्रूड ऑयल यानी कच्चा तेल लाना है, जिससे पेट्रोल और डीजल बनता है, तो अगर आपको क्रूड ऑयल लाना है that means कि आप उसे इंपोर्ट करेंगे, तो आप इंपोर्टर हो गए या आप ही बायर हो गए। ओके, तो आपके बिहाफ पर एक लेटर ऑफ क्रेडिट इशू करेगा बैंक, यानी इसका मतलब आप कहाँ हैं, इंडिया में हैं, ये भी बात क्लियर हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। तो इंपोर्टर या बायर के बिहाफ पर बैंक जो है एक अंडरटेकिंग इशू करता है, किसके फेवर में करेगा, एक्सपोर्टर या सेलर के। अब इसमें आप इंपोर्टर हैं, आप जो है क्या कर रहे हैं, क्रूड ऑयल लाने के लिए इंपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसका मतलब कोई ना कोई विदेश में किसी दूसरे देश में एक्सपोर्टर होगा, वो इसका बेनिफिशरी कहलाता है, ठीक है। किसके फेवर में LC इशू होगी, इस एक्सपोर्टर के, या इसी को सेलर कहेंगे। देखिए समझिए इस चीज़ को, इंपोर्टर या बायर एक ही चीज़ है, एक्सपोर्टर या सेलर एक ही चीज़ है। Okay, that if the specified document showing that a shipment has taken place or a service has been supplied, तो बैंक ये कहता है, जो यहाँ का ना एक अंडरटेकिंग है, कंडीशनल अंडरटेकिंग होती है फ्रेंड्स। कैसी अंडरटेकिंग होती है, कंडीशनल। कंडीशनल मतलब अगर कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी तो पेमेंट होगी, कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होंगी तो पेमेंट नहीं होंगी। तो LC कहती है कि if specified document showing that, अगर जो डॉक्यूमेंट हैं, प्रॉपर डॉक्यूमेंट है जिनकी ज़रूरत होती है ये दिखाने के लिए, साबित करने के लिए कि शिपमेंट हो चुका है, यानी कि जहाज़ में सामान को लाद करके भेजा जा चुका है, अगर इस बात का सबूत आप पेश कर दोगे या आप ये, मतलब ऐसा डॉक्यूमेंट दिखा दो इसमें ये पता चल जाए कि हाँ आपने सर्विसेज जो है सप्लाई की गई हैं, ओके, ये सारी चीज़ें अगर मतलब ये डॉक्यूमेंट जो है अगर प्रेजेंट किए जाते हैं किसको, इशूइंग बैंक को, इशूइंग बैंक या नॉमिनेटेड बैंक, सारे बैंकों के बारे में चर्चा करेंगे अभी आगे आकर के, ठीक है। इशूइंग बैंक के द्वारा जिसने LC इशू की है या इशूइंग बैंक के द्वारा जिस बैंक को नॉमिनेट किया गया है कि हाँ तुम हमारे बिहाफ पर पेमेंट कर सकते हो, तो नॉमिनेटेड बैंक को अगर ये सारे डॉक्यूमेंट प्रेजेंट किए जाते हैं with in the stipulated time, जितना टाइम पीरियड कहा गया इक्कीस दिन का अगर टाइम पीरियड है तो इक्कीस दिन में अगर प्रेजेंट किया जाता है, and all other LC terms are complied with, the exporter or seller with will paid will be paid amount specified, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है, इतनी सारी बातें अगर होंगी तो जो एक्सपोर्टर है या सेलर है, है ना, जिसने सामान बेचा है, जैसे क्रूड ऑयल जिसने बेचा है उसको नकदी चाहिए, कैश चाहिए, अमाउंट चाहिए, है ना, तो उसको पेड कर दिया जाएगा, पेमेंट जितना भी लिखा होगा LC में उतना पैसा एक्सपोर्टर या सेलर को दे दिया जाएगा। ये है पूरी राम कहानी फ्रेंड्स जो है आपकी लेटर ऑफ क्रेडिट की। अब इसमें देखिए कुछ बातें आपको समझ में आई होंगी, कुछ बातें आपके सर्च के ऊपर से होंगी, वो मैं सहमत हूँ इस बात से, ठीक है, कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे चैप्टर बढ़ेगा फ्रेंड, जैसे जैसे लेक्चर बढ़ेगा आपकी अंडरस्टैंडिंग गहरी होती जाएगी, मुझे कोई इस बात में डाउट नहीं है। तो LC letter of credit क्या होता है, एक अंडरटेकिंग होता ही है जिसे बैंक इशू करता है, ठीक है, किसके बिहाफ पर करता है, इंपोर्टर या बायर के बिहाफ पर करता है, दोनों एक ही चीज़ है, इंपोर्टर is buyer, ठीक है, जिसे सामान लाना है। जैसे आपको मान लीजिए जो है, जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि क्रूड ऑयल आपको मान लीजिए ईरान से इंपोर्ट करना है, है ना, और यहाँ इंडिया में एक इम्पोर्टर होगा ना, ये इंडिया में एक इम्पोर्टर होगा, तो यहाँ जो व्यक्ति होगा ये इम्पोर्टर होगा या यही व्यक्ति बायर होगा। इसी तरीके से ईरान में जो व्यक्ति होगा वो क्रूड ऑयल को एक्सपोर्ट करेगा तो एक्सपोर्टर होगा या उसी को सेलर भी कह देंगे, है ना। अब देखिए होता क्या है, LC बनती क्यों है, है क्या कि यहाँ पर हमारे देश में जो इम्पोर्टर है फ्रेंड्स ना, उसको क्रूड ऑयल यहाँ से मंगवाना है, मान लेता हूँ मैं कितने का, सौ करोड़ रुपए का, सौ करोड़ रुपए का तेल मंगवाना है। अब समस्या कहाँ खड़ी होती है कि मान लीजिए जो है इम्पोर्टर क्या करे कि सौ करोड़ रुपए इस कंपनी को दे दे, जो ईरान में एक्सपोर्टर है उसको सौ करोड़ रुपए दे दे, और पता चला सौ करोड़ रुपए आपने इसको दे दिए एक्सपोर्टर को और वो ले करके बैठ गए। अब भैया सौ करोड़ रुपए चले गए, तेल आया ही नहीं कभी, यहाँ समस्या फंसी। यही केस जो है एक्सपोर्टर के साथ भी हो सकता है। इधर इस बार इंडिया वाले चालाक निकले, इन्होंने क्या किया, क्रूड ऑयल मंगवा लिया और बोला कि जैसे ही सामान आएगा, क्रूड ऑयल आएगा, हम तुरंत पेमेंट करेंगे। पेमेंट ही नहीं दी, सौ करोड़ रुपए उसके, सौ करोड़ रुपए का तेल मंगवा लिया और पैसा नहीं दिया, अब भी फंस गए। तो ये सिचुएशन फंस जाती है इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपोर्ट, मतलब इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में या इंटरनेशनल बिजनेस में ये प्रॉब्लम बहुत आती है। इसी जगह पर एक ऐसी एंटिटी की ज़रूरत होती है, एक ऐसा कोई व्यक्ति हो, एक ऐसा कोई मीडिएटर संस्थान हो जो कि इन दोनों के बिहाफ पर गारंटी ले कि भाई अगर तुम यहाँ तेल पहुँचा दोगे तो हम तुम्हें पेमेंट यहाँ दे देंगे, ये मेरी जिम्मेदारी है। And that's where letter of credit और बैंक का रोल आ जाता है। इसी तरीके से ये LC डेवलप होती है फ्रेंड्स, ओके। तो यहाँ एक बैंक आता है जिस पर भरोसा है किसको, इस एक्सपोर्टर को और इस इम्पोर्टर को, दोनों को भरोसा होता है कि भाई कोई बात नहीं है, अगर तुम इसके यहाँ क्रूड ऑयल पहुँचा दोगे तो मैं तुम्हें पेमेंट कर दूंगा, बैंक खुद कर देगा, ओके। इसीलिए कहते हैं कि यहाँ पर इम्पोर्टर है, यहाँ पर एक्सपोर्टर है, यहाँ पर बैंक है। अब देखिए इसको समझिए कैसे, इम्पोर्टर के बिहाफ पर बैंक LC इशू करता है, किसके बिहाफ पर, इम्पोर्टर के बिहाफ पर। और LC किसके फेवर में इशू करता है, एक्सपोर्टर के फेवर में, कि भाई आपको पेमेंट देंगे, इस लेटर ऑफ क्रेडिट की वजह से हम आपको पेमेंट देंगे। अब ये बैंक की जिम्मेदारी होगी कि वो इम्पोर्टर से उतना पैसा वसूले जितना कि LC में उसने एक्सपोर्टर को दिया हुआ है। इसी वजह से एल लेटर ऑफ क्रेडिट का पूरा पिक्चर आती है सामने, ठीक है। तो ये हो गई इंपोर्टर के बिहाफ पर या बायर के बिहाफ पर बैंक इशू करता है, ये बात आपको अब समझ में आ रही होगी। एक्सपोर्टर या सेलर के फेवर में करता है। फिर बैंक ये कहता है कि जब भी एक्सपोर्ट तुम कर दोगे सामान को और उसके बदले में हमें जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो दिखा दोगे। देखो बैंक यहाँ पर ध्यान रखना फ्रेंड्स कि बैंक को गुड्स से कोई लेना देना नहीं होता है, कच्चा तेल आए या ना आए हमें इससे मतलब नहीं, हमको बस इस बात से मतलब है कि तुम इस बात का सबूत दे दो, इस बात के डॉक्यूमेंट्स दे दो कि हाँ क्रूड ऑयल आया हुआ है, जो जो सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट हुआ है वो इंपोर्ट होकर के देश में आया है, इस बात का सबूत देना होता है। नहीं, बैंक कागजों में डील करता है, सामान में नहीं, गुड्स में डीलिंग नहीं होती है, हम सिर्फ डॉक्यूमेंट्स में डील करते हैं। ये बात आपको दिमाग में रख लेनी होगी LC के केस में, ओके। तो जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, यहाँ ये नहीं कहा गया कि जब सामान जो है आप दिखा दोगे, नहीं, वो कह रहे हैं कि जब आप हमें स्पेसिफाइड डॉक्यूमेंट दिखा देंगे कि हाँ शिपमेंट हो गया है या सर्विसेज सप्लाई हो गई, इस बात का डॉक्यूमेंट दे दोगे तो हम ये मान लेंगे कि हाँ तुमने मतलब जो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर दिया है, सामान सड़ा है खराब है, उससे बैंक को कोई लेना देना नहीं होता है फ्रेंड्स, वो इंपोर्टर एक्सपोर्टर का अपना अपना रिस्क होता है।
बस बैंक केवल क्या देखेगा, जो डॉक्यूमेंट चाहिए वो होने चाहिए। ओके, अब अगर जो है ये सारे डॉक्यूमेंट जो भी चाहिए वो अगर हमें इशूइंग बैंक को, जिसने LC इशू की है उसको दे दोगे, या जिस बैंक को मैं नॉमिनेट कर दूंगा कि हाँ ठीक है तुम इस ऐसा करो बैंक ऑफ अमेरिका में जा करके जमा कर दो, बैंक ऑफ ईरान में जाके जमा कर दो, तो उस नॉमिनेटेड बैंक में भी अगर आप सारे डॉक्यूमेंट दे देते हैं, जो टाइम पीरियड दिया जाता है स्टिपुलेटेड टाइम, वो भी हम समझेंगे इस पूरे चैप्टर में कि कितना टाइम किस LC के लिए मिलेगा, ठीक है। और LC की अगर सारी कंडीशंस और टर्म्स जो है कंप्लाई की जाती हैं तो जो एक्सपोर्टर है या ये, ये जो व्यक्ति है, ये एक्सपोर्टर या सेलर है, इसको जो भी अमाउंट LC में मान लीजिए सौ करोड़ रुपए लिखा हो तो सौ करोड़ रुपए पे कर दिए जाते हैं, ठीक है। LC की भी हम पेमेंट इशूइंग बैंक कर देगा। अब सौ करोड़ रुपए बैंक ने खुद किए हैं तो इंपोर्टर से सौ करोड़ रुपए लेने की जिम्मेदारी भी बैंक की होती है, इंपोर्टर सौ करोड़ रुपए बैंक को दे देगा। अब इससे फ़ायदा क्या होगा कि एक्सपोर्टर का भी डाउट खत्म होगा और इंपोर्टर का भी डाउट खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि बैंक जो होगा वो रेपुटेटेड होगा, ऐसा कोई छोटा मोटा बैंक नहीं रहेगा। अब अगर कोई ब्रांडेड बैंक है, रेपुटेटेड बैंक है, तो ऑब्वियसली इतना भरोसा तो किया जा सकता है कि हाँ आप पेमेंट हमें पहुंचवा देंगे। ओके, तो ये हो गया फ्रेंड जो है लेटर ऑफ क्रेडिट के बारे में काफ़ी सारी बातें। मैंने आपको बताया था कि अंडरटेकिंग कंडीशनल होती है, मैंने बोला था कि जो अंडरटेकिंग है that is conditional. इसका क्या मतलब होता है, जो ये अंडरटेकिंग इशू हो जाती है, ये कंडीशनल का मतलब ये होता है कि जब कंडीशन पूरी होगी तभी पेमेंट होगी, ये होता है कंडीशनल मतलब। जब ये डॉक्यूमेंट्स दिखाओगे फलाने फलाने डॉक्यूमेंट्स, यानी कि, अ, following documents you will show us, then only we will make the payment, that's why we call कि undertaking is conditional. Okay, thus in an LC transaction following parties are involve. अब देखिए जब हमने LC के बारे में यहाँ पर इतनी सारी डेफिनेशन देखी ना, तो बहुत सारी पार्टियों का यहाँ पर जिक्र हुआ, इंपोर्टर है, एक्सपोर्टर है, बैंक का जिक्र हो रहा है, इशूइंग बैंक का, नॉमिनेटेड बैंक का, राइट। तो इन सब के बारे में भी हम यहाँ पर चर्चा एक एक करके करेंगे। तो जो LC के ट्रांजेक्शन में कौन कौन सी पार्टियाँ हैं, पहला बायर या इंपोर्टर आर अप्लीकेंट, ये तीनों नाम एक ही व्यक्ति के हैं, ध्यान देंगे, बायर कहिए, इंपोर्टर कहिए, अप्लीकेंट कहिए, एक ही है, ध्यान रखेंगे। ओके, तो जिसके on whose request LC is issued, जिसके निवेदन करने पर LC इशू होती है उसे बायर भी कहते हैं, उसे इंपोर्टर भी कहते हैं, उसे अप्लीकेंट भी कहा जाता है। तो जिसकी रिक्वेस्ट पर LC इशू की जाती है उसे बायर या इंपोर्टर या एप्लीकेंट कहते हैं। सेलर या एक्सपोर्टर या बेनिफिशरी ऑफ LC तीनों एक ही बात होती है, ध्यान देंगे। LC का बेनिफिशरी एक्सपोर्टर होता है, इंपोर्टर नहीं होता, कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, इंपोर्टर बेनिफिशरी नहीं होता। फ़ायदा किसको है LC में? LC में बेनिफिशरी एक्सपोर्टर है जिसको पेमेंट मिलती है, ठीक है। तो जिसको पेमेंट मिलती है वही बेनिफिशरी होता है LC का। तो सेलर कहिए, एक्सपोर्टर कहिए, बेनिफिशरी कहिए, एक ही बात होती है। तो who will receive the payment under LC, LC के तहत जो भी पेमेंट रिसीव करेगा उसको आप सेलर भी कह सकते हैं, उसको आप एक्सपोर्टर भी कह सकते हैं, उसको बेनिफिशरी ऑफ LC भी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, पहला बैंक, यहाँ पर बहुत सारे बैंक होते हैं, सारे बैंकों की चर्चा करेंगे। The opening bank are the issuing bank, buyers bank होता है, ठीक है। तो एक ही नाम है, ओपनिंग बैंक कह दीजिए या इशूइंग बैंक, एक ही बात है। ओके, ये बायर्स बैंक है मतलब बायर की कंट्री वाला बैंक होता है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो ओपनिंग बैंक है या इशूइंग बैंक है वो एक्सपोर्टर की कंट्री में होगा या इंपोर्टर की, तो ये फ्रेंड्स जो है या जो है ये बायर्स की कंट्री या इंपोर्टर की कंट्री में होगा। तो ओपनिंग बैंक मतलब जो LC ओपन करेगा, इशूइंग बैंक जो पहली बार LC को इशू करेगा। Okay, who undertakes to make payment to exporter or seller or beneficiary, तो वो बैंक जो कि मतलब इस बात की जिम्मेदारी लेता है कि पेमेंट एक्सपोर्टर को या सेलर को या बेनिफिशरी को कर दी जाएगी, उसे ओपनिंग बैंक या इशूइंग बैंक कहते हैं। Bank is situated in buyer's country, ये बैंक जो है बायर की कंट्री में रहता है, जो जहाँ इंपोर्टर है जहाँ बायर है उसी कंट्री में रहता है। It is responsibility of issuing bank to examine the documents with reasonable care. Issuing bank की जिम्मेदारी होगी कि जो भी कागजात हैं उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में चेक करे। If it wishes to refuse the document it should do so within five banking days from the date of receipt of document. जिस डेट को डॉक्यूमेंट इशू, मतलब एक बार LC चली, मतलब जो है LC इशू हो गई, उसके बाद में वो सामान एक्सपोर्ट हो गया, एक्सपोर्ट होने के बाद में एक्सपोर्ट जो डॉक्यूमेंट्स है वो ला करके बैंक को, इशूइंग बैंक को सबमिट करेगा इंपोर्टर, ठीक है। इंपोर्टर ला करके इशूइंग बैंक को जब सबमिट करेगा तो इस डॉक्यूमेंट को एक्सेप्ट करने या रिफ्यूज करने का समय फाइव बैंकिंग डेज का होता है, जिस डेट को रिसिप्ट हो डॉक्यूमेंट की। ओके, तो अगर ये मना करना चाहता है कि नहीं ये डॉक्यूमेंट ठीक नहीं है, कुछ कमियां हैं, तो उसको मना करने के लिए फाइव बैंकिंग डेज देते हैं। बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है, कई बार हम इस बात को पढ़ेंगे। फाइव बैंकिंग डेज का टाइम मिलता है। बैंकिंग डेज का मतलब जिस दिन बैंक वर्क काम कर रहा हो, फाइव वर्किंग डेज नहीं, वर्किंग डेज भी कह सकते हैं, फाइव बैंकिंग डेज भी कह सकते हैं, लेकिन फाइव कैलेंडर डेज नहीं कह सकते हैं। ओके, ठीक है, तो क्लियर हो गई ये बात हमको। तो ओपनिंग बैंक कहिए या इशूइंग बैंक कहिए, दोनों एक ही बात है। ये बायर की कंट्री का बैंक होता है, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पूछा जाता है आपसे एग्जाम में, घुमा करके पूछेंगे कि इनमें से कौन-कौन से बैंक इशूइंग मतलब बायर की कंट्री में होते हैं। ओके, तो वो बैंक जो कि पेमेंट करने के लिए जिम्मेदारी लेता है, अंडरटेक करता है या इशू करता है, ओपनिंग बैंक मतलब इशूइंग बैंक जो LC को इशू करता है, जो एक्सपोर्टर या सेलर या बेनिफिशियरी को पेमेंट करने के लिए राजी होता है, जो LC को ओपन करता है, LC को इशू करता है, उसे इशूइंग बैंक या ओपनिंग बैंक कहते हैं। जो कागजात हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, उसको एग्जामिन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है इशूइंग बैंक की होती है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स आते हैं उसको बहुत केयरफुली ऑब्जर्व करे, ठीक है। और अगर वो डॉक्यूमेंट को रिफ्यूज करना चाहता है तो वो फाइव बैंकिंग डेज में ऐसा कर दे जिस डेट को उसे डॉक्यूमेंट रिसीव होते हैं। उसके बाद में आता है friends advising bank. Advising bank sellers की कंट्री का बैंक होता है, ये बात अभी शुरू में ही लिख दी मैंने। इसका मतलब ये हुआ कि LC बनी, ओपनिंग बैंक ने LC या ओपनिंग बैंक या इशूइंग बैंक ने LC बनाई और उसके बाद में इसको विदेश भेज दिया एडवाइजिंग बैंक के पास। अब एडवाइजिंग बैंक की जिम्मेदारी है कि वो एक्सपोर्टर, एक्सपोर्टर को बुलाए या एक्सपोर्टर के पास जाए, उसको समझाए कि भाई जो LC है उसमें ये ये बातें हैं, तुम्हें इससे कोई दिक्कत है या नहीं है। अगर नहीं दिक्कत है तो आगे बढ़ते हैं और हम डॉक्यूमेंट एग्जामिन करते हैं। ओके, तो who act as an agent of issuing bank and by whom LC is advised to the beneficiary or exporter, ठीक है। तो ये इशूइंग बैंक के एजेंट के तौर पर काम करता है कौन, एडवाइजिंग बैंक, और वह व्यक्ति जिसके द्वारा LC जो है एडवाइस की जाती है, LC के बारे में बताया जाता है, डिटेल में समझाया जाता है एक्सपोर्टर को, उसी बैंक को हम एडवाइजिंग बैंक कहते हैं। इसकी भी, इसकी जिम्मेदारी होती है कि वो ऑथेंटिकेट करे कि LC सही है या नहीं। इसके मतलब LC को चेक करके ऑथेंटिकेट करने की जिम्मेदारी एडवाइजिंग बैंक की होती है, क्योंकि इशूइंग बैंक ने LC बना दी, ठीक है। अब ये एडवाइजिंग बैंक की जिम्मेदारी होगी कि जो LC आई हुई वो ऑथेंटिक, ऑथेंटिक है या नहीं है, जेन्युइन है, सही है या नहीं है। Okay, if any changes are done in LC, हम मान लीजिए एक बार LC बन गई लेकिन उसमें कुछ चेंजेज होते हैं, तो इसको एक्सपोर्टर को एडवाइज करने का काम एडवाइजिंग बैंक के थ्रू ही होगा। जिस बैंक ने शुरू में एडवाइज किया था, मान लीजिए बैंक ऑफ अमेरिका ने एडवाइजिंग का काम, एडवाइजिंग बैंक का रोल अदा किया था, तो अगर LC मॉडिफिकेशन होगा तो अगेन बैंक ऑफ अमेरिका ही एडवाइजिंग, एडवाइज करेगा एक्सपोर्टर को फर्दर कि LC में ये ये अमेंडमेंट्स हुए हैं, ठीक है। Advising bank is there for advising and checking the authenticity of LC and it is not responsible to make any payment under LC, ठीक है। तो एडवाइजिंग बैंक की जिम्मेदारी होती है कि वो ऑथेंटिसिटी को चेक करे LC की और अपने जो है क्लाइंट को बताए, ठीक है। उसकी पेमेंट करने की कोई जिम्मेदारी LC के तहत नहीं होती। एडवाइजिंग बैंक की पेमेंट करने की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, वो करना चाहे कर सकता है, बट कोई जिम्मेदारी यहाँ पर नहीं होती है। If advising bank is unable to establish the authenticity of LC then it must immediately inform the issuing bank and beneficiary. अब मान लीजिए LC आई है कस्टमर के, मतलब बैंक के पास में, एडवाइजिंग बैंक के पास, और जो बैंक ऑफ अमेरिका है एडवाइजिंग बैंक, उसको समझ में नहीं आ रहा, उसको लग रहा है डाउट है LC में, तो वो क्या करेगा, तुरंत ही इशूइंग बैंक को और बेनिफिशियरी यानी एक्सपोर्टर को तुरंत ही इन्फॉर्म करेगा। यहाँ कोई टाइम पीरियड नहीं मिलता है, दो दिन तीन दिन ऐसा नहीं। आपको डाउट लगा LC में कि ऑथेंटिक नहीं है, डुप्लीकेट LC आई है, नकली LC आई है, सही नहीं LC है, LC के टर्म्स खराब हैं, ये सारी बातें अगर आपको डाउट में आती हैं तो तुरंत ही आपको इशूइंग बैंक को और बेनिफिशियरी को इन्फॉर्म कर देना होता है कि भाई हमें ये ये डाउट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गई आपकी एडवाइजिंग बैंक, ठीक है। तो एडवाइजिंग बैंक जो होता है वो सेलर की कंट्री में होता है, बायर की कंट्री में नहीं होता। सेलर यानी एक्सपोर्टर हो गया आपका, ओके। उसके बाद में ये एक एजेंट के तौर पर काम करता है इशूइंग बैंक का, ठीक है। एल, LC जो है बेनिफिशियरी या एक्सपोर्टर को एडवाइज की जाती है किसके द्वारा, एडवाइजिंग बैंक के द्वारा। LC ऑथेंटिक है या नहीं है इसको चेक करने की जिम्मेदारी एडवाइजिंग बैंक की होती है। अगर LC में कोई चेंज किया गया है तो वो सेम एडवाइजिंग बैंक द्वारा एक्सपोर्टर को इन्फॉर्म किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर LC ऑथेंटिक है या नहीं उसकी जिम्मेदारी जो है एडवाइजिंग बैंक की होती है और इसकी कोई भी पेमेंट करने की जिम्मेदारी नहीं होती है। अगर LC ऑथेंटिक नहीं लगती है एडवाइजिंग बैंक को तो उस केस में एडवाइजिंग बैंक को तुरंत ही इशूइंग बैंक और बेनिफिशियरी को ये बात इन्फॉर्म करने की ज़रूरत होती है, कोई टाइम पीरियड नहीं मिलता है। आगे बात बढ़ती है और आता है confirming bank. Confirming bank usually जो है एक्सपोर्टर की कंट्री में होते हैं। कहाँ होते हैं फ्रेंड? एक्सपोर्टर की कंट्री में होते हैं, ओके। यूजुअली होते हैं, यहाँ पर मतलब इम्पोर्टर में भी हो सकते हैं, बट जनरली आपका आंसर एक्सपोर्टर की कंट्री होना चाहिए। Who undertakes to pay on behalf of issuing bank. Issuing bank के बिहाफ पर जो बैंक ये कह दे कि हाँ ठीक है मैं पेमेंट करूँगा, उसे कन्फर्मिंग बैंक कहते हैं। A confirming bank gives a definite undertaking in addition to issuing bank at the request of issuing bank to make payment on presentation of documents as per term and condition of LC. ठीक है, तो जो कंफर्मिंग बैंक होता है वो एक डेफिनेट अंडरटेकिंग देता है इशूइंग बैंक के अलावा। अब एक और बैंक यहाँ पर आ जाता है जो कि ये बात की जिम्मेदारी लेता है कि हाँ हम पेमेंट कर देंगे। इसका, इसकी नौबत कब आती है फ्रेंड, जैसे मान लीजिए कई बार होता क्या है कि अगर आपको इशूइंग बैंक पे भरोसा नहीं है, मान लीजिए कोई छोटा सा बैंक हो, हमारे देश में छोटे बैंक की मैं बात नहीं कर पाऊँगा, मान लेते हैं मैं पीएनबी जो है, है हो सकता है कि बैंक ऑफ अमेरिका का जो क्लाइंट हो उसको पीएनबी पे भरोसा ना हो, फॉर एग्जांपल, ऐसा पॉसिबल नहीं है बट से फॉर एग्जांपल कि उसे भरोसा नहीं है, वो ये कहता है कि मुझे बैंक ऐसा है कि मुझे बैंक ऑफ अमेरिका पे तो भरोसा है, मेरी नॉलेज इतनी नहीं है कि पीएनबी कैसा बैंक है। तो उस केस में ऐसा होगा कि पीएनबी बोलेगा चलो कोई बात नहीं, तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है, ऐसा करो कि ये वाला बैंक जो तुम्हारी अमेरिकन कंट्री का है उस पर तो भरोसा है, तो बोलेगा हाँ हमको उस पर भरोसा है, तो बोलेगा ठीक है, ये पीएनबी रिक्वेस्ट करेगा इस बैंक से कि ऐसा करो कि आप कन्फर्म कर दो इसको क्लाइंट को कि हाँ हम पेमेंट कर देंगे। ठीक है, तो अब चूँकि इस बैंक को तो आइडिया है ही ना पीएनबी कैसा रेपुटेशन वाला बैंक है, तो ये जो बैंक यहाँ पर रोल में आ गया वही कंफर्मिंग बैंक हो जाता है कि हाँ ठीक है, क्लाइंट को अब भरोसा हो गया। ओके, तो इशूइंग बैंक के बिहाफ पर जो पेमेंट करने की बात करता है उसे कंफर्मिंग बैंक कहते हैं। इसमें एक अंडरटेकिंग, अब इशूइंग बैंक तो था ही पेमेंट करने के लिए, उसके अलावा कंफर्मिंग बैंक भी आ जाता है एडिशन में कि भाई हाँ अगर डॉक्यूमेंट आप दे दोगे मुझे LC के टर्म्स और कंडीशन के तहत तो हम आपको पेमेंट कर देंगे। कंफर्मिंग बैंक, एडवाइजिंग बैंक और nominated bank can be same. अभी नॉमिनेटेड बैंक भी हम समझ लेंगे, लेकिन ये ध्यान रखें कंफर्मिंग बैंक जो है, एडवाइजिंग बैंक जो है और जो नॉमिनेटेड बैंक होते हैं ये एक ही हो सकते हैं, भले ही हम यहाँ अलग अलग पढ़ें। यानी ऐसा पॉसिबल है जैसे यहाँ पर पीएनबी ने LC इशू की और उसके बाद में यहाँ बैंक ऑफ अमेरिका है मान लेते हैं, ठीक है, तो बैंक ऑफ अमेरिका जो है एडवाइजिंग बैंक बना, एडवाइज किया इसने एक्सपोर्टर को समझाया। अब हो सकता है कि बैंक ऑफ अमेरिका he confirming bank भी बन जाए, एडवाइजिंग बैंक के अलावा एडवाइज तो किया ही एक्सपोर्टर को, तो कंफर्म भी कर सकता है कि हाँ ठीक है पीएनबी कह रहा है तो हम कंफर्म करते हैं कि हम आपको पेमेंट भी कर देंगे, तो एडवाइजिंग बैंक का भी रोल हो गया। हो सकता है पीएनबी इस बैंक को नॉमिनेट कर दे, नॉमिनेटेड बैंक कर दे या निगोशिएटिंग बैंक कर दे कि ठीक है यहीं से पेमेंट कर लो, तो वो सारे रोल एक ही बैंक अदा कर सकते हैं, कोई डाउट नहीं है। इसीलिए मैंने यहाँ पर ये बात लिखी थी ना, ध्यान दीजिए यहाँ पर कि ये जो है इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, किसकी, एडवाइजिंग बैंक की LC में कोई पेमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। ये देखिए एडवाइजिंग बैंक की कोई जिम्मेदारी नहीं हो सकती है। मैंने ये कहा था कि पेमेंट कर सकता है लेकिन जिम्मेदारी नहीं होती है। अगर advising bank as a confirming bank का काम करेगा तो ऑब्वियसली पेमेंट करेगा। ओके, ठीक है, बात समझ में आई। अब थोड़ा और ज़्यादा लॉजिक क्लियर हो रहा होगा यहाँ पे। ठीक है, तो कंफर्मिंग बैंक, एडवाइजिंग बैंक और नॉमिनेटेड बैंक सेम हो सकते हैं, एक ही बैंक तीनों काम कर सकता है। Its liabilities are same as issuing bank, यानी कि जो कंफर्मिंग बैंक की जिम्मेदारियां हैं वो सेम जो है इशूइंग बैंक वाली जिम्मेदारियां इसके ऊपर रहती हैं। If it does not agree to add its confirmation then it must inform the issuing bank immediately. अब अगर मान लो बैंक का पीएनबी ने बैंक ऑफ अमेरिका में बैंक ऑफ अमेरिका से रिक्वेस्ट किया कि आप कंफर्मिंग बैंक बन जाइए, और अगर बैंक ऑफ अमेरिका नहीं चाहता है ये काम करना तो उसे पीएनबी को तुरंत इन्फॉर्म करना होगा, इशूइंग बैंक को जिसने LC इशू की है उसको इमीडिएटली इन्फॉर्म करना होगा। ओके, ठीक है फ्रेंड, तो ये हो गया कंफर्मिंग बैंक। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। ये जनरली एक्सपोर्टर की कंट्री में होता है, क्योंकि एक्सपोर्टर कंट्री में इसलिए होगा क्योंकि एक्सपोर्टर को भरोसा देने के लिए होता है कि हाँ इशूइंग बैंक पे भरोसा नहीं तो कंफर्मिंग कर लो। ठीक है, तो इशूइंग बैंक के बिहाफ पर जो जिम्मेदारी लेगा कि हम पेमेंट कर देंगे उसे कंफर्मिंग बैंक कहते हैं। ठीक है, कंफर्मिंग बैंक जो है एक अंडरटेकिंग देगा कि कोई बात नहीं है, अगर आप डॉक्यूमेंट्स हमें सारे दे दोगे तो इशूइंग बैंक के मतलब जो है इशूइंग बैंक अगर आपको पेमेंट नहीं कराएगा तो मैं कर दूंगा। ठीक है, कंफर्मिंग बैंक, एडवाइजिंग बैंक और नॉमिनेटेड बैंक एक हो सकते हैं, यानी एक ही बैंक सारे बैंक ऑफ अमेरिका सारे रोल अदा कर दे, ये भी ये पॉसिबल है। इशूइंग बैंक की जो जिम्मेदारियां होती हैं, लाइबिलिटीज होती हैं, वही सेम जिम्मेदारियां लाइबिलिटी आपकी इस बैंक की भी होती हैं, कंफर्मिंग बैंक की भी। अगर कंफर्मेशन नहीं ऐड करना चाहता है कोई बैंक तो इसे तुरंत ही इशूइंग बैंक को इन्फॉर्म कर देना आवश्यक हो जाता है। उसके बाद में अगले बैंक की तरफ बात करेंगे, निगोशिएटिंग बैंक या नॉमिनेटेड बैंक। एक दो बार चर्चा ऑलरेडी हो चुकी है नॉमिनेटेड बैंक की, ये देखिए। ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ डिटेल में चर्चा करेंगे। निगोशिएटिंग बैंक या nominated bank, seller bank are bank nominated by opening bank. ठीक है, तो इसे सेलर बैंक कहेंगे, यानी कि सेलर की कंट्री में होगा, या ऐसा बैंक जिसे ओपनिंग बैंक ने नॉमिनेट किया हुआ है उसे निगोशिएटिंग बैंक या नॉमिनेटेड बैंक कहा जाता है। Who negotiates the LC and make payment to the beneficiary. Negotiate करने का मतलब होता है जो जो भी बिल वगैरह होते हैं ना, वो बिल को परचेज करना और बिल को डिस्काउंट करना, यही सब निगोशिएशन कहलाता है। ठीक है, तो ऐसा बैंक जो कि LC को निगोशिएट करेगा, LC के जो बिल्स वगैरह हैं उसको एक्सेप्ट करेगा और पेमेंट करेगा, ठीक है, उसे ही हम निगोशिएटिंग बैंक कहते हैं। एक्सपोर्टर की कंट्री का बैंक होता है, यानी एक्सपोर्टर की देश में होगा और स्थित होगा ये। This bank will purchase or discount bills drawn under LC. तो LC के तहत जो भी बिल आए होंगे उनको परचेज करने का काम या डिस्काउंट करने की जिम्मेदारी निगोशिएटिंग बैंक या नॉमिनेटेड बैंक की होती है। It will make the payment to beneficiary and will claim payment from issuing bank. ये क्या करेगा, बेनिफिशियरी को पेमेंट करेगा और क्लेम जो है अपने इशूइंग बैंक से वापस ले लेगा। ठीक है, it is responsibility of negotiating bank to examine LC documents as per UC PDC six hundred. पूरी डिटेल में चर्चा होगी, आधा लेक्चर इसी बात पे होगा, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। यूसी पीडीसी 600 पर भी बात कर लेंगे। ओके, तो निगोशिएटिंग बैंक की जिम्मेदारी होती है कि LC डॉक्यूमेंट्स को प्रॉपर तरीके से एग्जामिन कर ले। क्यों? क्योंकि अगर डॉक्यूमेंट प्रॉपर एग्जामिन नहीं किया और आपने पेमेंट अगर बेनिफिशियरी को दे दी, एक्सपोर्टर को दे दी, तो इशूइंग बैंक अगर आपको देने से मना कर देगा तो लॉस किसका होगा, नॉमिनेटेड बैंक या निगोशिएटिंग बैंक का होगा। अब ना आपके दिमाग में एक आधे क्वेश्चन आ रहे होंगे, मैं समझ रहा हूँ। जैसे आप ये सोच रहे होगे सर कि कंफर्मिंग बैंक पहले ही था तो फिर निगोशिएटिंग बैंक की क्या ज़रूरत पड़ी या नॉमिनेटेड बैंक की क्या ज़रूरत पड़ी। देखिए, जितने भी बैंक हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं ना, इनमें से ज़रूरी नहीं कि सारे बैंक जो है रोल में आ ही जाएँ, सारे बैंकों का पिक्चर में आ जाना ज़रूरी नहीं। जैसे ये मत समझिएगा कि पहले ओपनिंग बैंक आएगा, फिर उसके बाद में या इशूइंग बैंक आएगा, फिर एडवाइजिंग बैंक आएगा, फिर कन्फर्मिंग बैंक आएगा, फिर निगोशिएटिंग बैंक आएगा, ऐसे इस क्रम में नहीं चलता। ये हो सकता है, देखिए मैं बताता हूँ, ओपनिंग बैंक ने LC ओपन की या इशूइंग बैंक ने LC इशू की और उसके बाद में एडवाइजिंग बैंक के पास ही सारा काम हो गया। एडवाइजिंग बैंक ने ही कंफर्मिंग बैंक का काम कर दिया और किसी बैंक की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, पेमेंट हो गई, काम खत्म हो गया। इट इज़ पॉसिबल. ओके, तो ऐसा नहीं कि सारे बैंक एक साथ काम में आते हैं, तो कंफ्यूज होने की इसलिए ज़रूरत नहीं है। जैसे कंफर्मिंग बैंक का अपना रोल है, कंफर्मिंग बैंक का रोल कब आ रहा है? जब एक्सपोर्टर को भरोसा ना हो इस बैंक पे, इंडिया वाले बैंक पे, तब कंफर्मिंग बैंक का वो है। कई बार जो है इंडियन, इंडिया का जो बैंक है वो किसी बैंक को नॉमिनेट कर देगा कि ऐसा है यार कि मेरे बिहाफ पर तुम पेमेंट कर दो, क्या दिक्कत है, तो उसे ही हम नॉमिनेटेड बैंक या निगोशिएटिंग बैंक कह देंगे, ठीक है। या कई बार जो है, जो एक्सपोर्टर है वो जो है एडवाइजिंग बैंक या कंफर्मिंग बैंक के पास ना जा करके किसी तीसरे बैंक के पास जा करके बोलता है कि ये रहे LC के डॉक्यूमेंट्स और ये रहे मेरे जो बिल हैं LC के तहत, ऐसा करो आप इसको निगोशिएट कर लो, तो उस केस में इस बैंक का रोल आ जाएगा फ्रेंड्स। यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, तो ज़रूरी नहीं कि सारे बैंक का रोल एक साथ एक्टिवेट हो जाए, ये बात आपको दिमाग में रखने की आवश्यकता है। ओके, ठीक है, तो हु निगोशिएट, निगोशिएटिंग बैंक या नॉमिनेटेड बैंक का मतलब समझ गए होंगे। ऐसा बैंक जो LC को निगोशिएट करता है और बेनिफिशियरी को पेमेंट करता है। देखिए कंफर्मिंग बैंक भी पेमेंट करता है, निगोशिएटेड या नॉमिनेटेड बैंक भी पेमेंट करता है। ये एक्सपोर्टर की कंट्री में होता है। ये बिल परचेज करने या डिस्काउंट करने का काम LC के तहत जितने भी बिल परचेज या डिस्काउंट हुए हैं, जितने भी बिल्स ड्रॉन हुए हैं, उनको परचेज या डिस्काउंट करेगा कौन सा बैंक? निगोशिएटिंग बैंक या नॉमिनेटेड बैंक, ठीक है। ये बेनिफिशियरी को पेमेंट करेगा और बाद में पेमेंट जो है इशूइंग बैंक से ले लेगा। इसलिए LC को, LC के जो डॉक्यूमेंट्स है उसको निगोशिएटिंग बैंक को बहुत अच्छे से जो है एग्जामिन कर लेना होता है, क्योंकि अगर डॉक्यूमेंट वेरी वेरीफाई नहीं किया आपने तो इशूइंग बैंक मना कर देगा आपको कि भाई जो है आपने डॉक्यूमेंट चेक ही नहीं कि मेरी जिम्मेदारी नहीं, डॉक्यूमेंट प्रॉपर नहीं, आप डॉक्यूमेंट दीजिए, है ना। इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा निगोशिएटिंग बैंक के कंधों पर जिम्मेदारी ज़्यादा हो जाती है, समझ रहे हैं। जैसे कन्फर्मिंग बैंक के ऊपर इतनी जिम्मेदारी नहीं थी, क्यों? क्योंकि कन्फर्मिंग बैंक से इशूइंग बैंक रिक्वेस्ट करता था। देखिए यहाँ पर जो है confirming bank give undertaking in addition to issuing bank at request of issuing bank ना, इशूइंग बैंक के निवेदन करने पर कंफर्मिंग बैंक कहता है कि मैं पेमेंट कर दूंगा, तो यहाँ जिम्मेदारी कम है। लेकिन निगोशिएटिंग बैंक का ऐसा नहीं है, यहाँ इशूइंग बैंक ने कहीं हाथ नहीं जोड़े हैं। यहाँ पर इशूइंग बैंक हो सकता है एक्सपोर्टर उसी बैंक के पास ही चला जाए और उसको डॉक्यूमेंट के आधार पर ही पेमेंट कर देनी पड़े। ओके, तो इसलिए निगोशिएटिंग बैंक की जिम्मेदारी थोड़ी ज़्यादा हो जाती है डॉक्यूमेंट्स को एग्जामिन करने की, और ये documents as per U C P D C six hundred examine होने चाहिए, एज पर उसकी गाइडलाइन के होने चाहिए। एक और बैंक की जिम्मेदारी आती है रीइंबर्सिंग बैंक। रीइंबर्सिंग बैंक क्या होता है? Bank which will make payment to negotiating bank or confirming bank on behalf of issuing bank and will claim payment from issuing bank or opening bank. अब आप फिर सोच रहे होंगे कि इतने कंफर्मिंग बैंक भी था, ये भी पेमेंट करता था, निगोशिएटिंग बैंक भी था, ये भी पेमेंट करता था, अब इसके बावजूद भी जो है सर एक और बैंक ले आए रीइंबर्सिंग में, ये रीइंबर्स क्यों करने लगा? ये जब दो बैंक पहले से थे तो एक और बैंक जो है आ, क्यों हमें ज़रूरत पड़ गई, ठीक है। तो before making the payment it is necessary that it has received reimbursement authorisation from issuing bank and has accepted the same, ठीक है। तो देखिए रीइंबर्सिंग बैंक ऐसा बैंक होता है जो कि पेमेंट को रीइंबर्स करता है, यानी एक बार निगोशिएटिंग बैंक जो है पेमेंट कर चुका है या एक बार कंफर्मिंग बैंक पेमेंट कर चुका है तो उसको रीइंबर्स करने का काम रीइंबर्सिंग बैंक कर देता है, ठीक है। अब ये उस केसेस में होगा जैसे मान लीजिए इशूइंग बैंक जो है किसी वजह से पेमेंट नहीं करने में उस समय सक्षम है तो वो रीइंबर्सिंग बैंक से कह देगा कि ऐसा है कि निगोशिएटिंग बैंक, मान लीजिए या तो निगोशिएटिंग बैंक जो है पेमेंट करेगा या तो कंफर्मिंग बैंक पेमेंट करेगा, तो वो बोल देगा ऐसा है कि कंफर्मिंग बैंक वाले ने पेमेंट कर दी, ऐसा करो कि आप इसके पैसे रीइंबर्स कर दो और मैं आपके पैसे कुछ दिन में रीइंबर्स कर दूंगा, मैं आपके पैसे वापस कर दूंगा, ठीक है। तो थोड़ा सा टाइम अगर बाई करने की ज़रूरत इशूइंग बैंक को पड़ जाती है तो उस केस में रीइंबर्समेंट बैंक को वो इन्वॉल्व कर लेगा, ओके। तो देखिए अगेन यहाँ पर इशूइंग बैंक था जिसने LC इशू की थी, LC इशू करने के बाद में एडवाइजिंग बैंक के पास गई जिसने एडवाइज किया, ठीक है। एडवाइजिंग बैंक ने एक्सपोर्टर को एडवाइज किया कि भाई जो है LC आई हुई है, ये टर्म्स कंडीशन है, तुम्हें एक्सेप्टेबल है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद में इशूइंग बैंक ने रिक्वेस्ट की एक और बैंक से, कंफर्मिंग बैंक के नाम से। उसने रिक्वेस्ट इसलिए की क्योंकि एक्सपोर्टर को भरोसा नहीं था इशूइंग बैंक के ऊपर, तो एक्सपोर्टर ने एक्सपोर्टर से कहा इशूइंग बैंक ने कि ऐसा है कि मेरे ऊपर भरोसा नहीं लेकिन अपनी कंट्री के बैंक पर तो भरोसा करोगे, तो उस बैंक ने अगर पेमेंट करी तो वो कंफर्मिंग बैंक है, ठीक है। कई बार ऐसा होगा कि कंफर्मिंग बैंक का भी रोल नहीं रहेगा, निगोशिएटिंग बैंक का रोल आ जाता है। निगोशिएटिंग बैंक का रोल तब आता है फ्रेंड, या नॉमिनेटेड बैंक का, जब इशूइंग बैंक जो है इसे नॉमिनेट कर दे, ठीक है, कि तुम पेमेंट कर दो मेरे बिहाफ पर, या एक्सपोर्टर खुद ही जो है ऐसे बैंक के पास चला जाए जिसको इशूइंग बैंक ने नॉमिनेट नहीं किया है, खुद ही चला जाए और अपनी LC के तहत जो भी डॉक्यूमेंट वो बिल्स ड्रा हुए हैं उनको जो है निगोशिएट कर ले, तो उसे निगोशिएटिंग बैंक कह देते हैं, ठीक है। उसके बाद में अब आता है रीइंबर्सिंग बैंक का रोल। यहाँ पर रीइंबर्समेंट बैंक का इशूइंग बैंक जो है अभी इनको कंफर्मिंग बैंक को और जो है निगोशिएटिंग बैंक को पेमेंट नहीं कर पा रहा है, तो इशूइंग बैंक रिक्वेस्ट करेगा रीइंबर्सिंग बैंक से, रीइंबर्सिंग बैंक जो है पैसा लौटा देगा निगोशिएटिंग बैंक का या कंफर्मिंग बैंक का, जिसने भी एक्सपोर्टर को पेमेंट की हुई है, लौटा देगा, ठीक है। इसीलिए ये कहा गया है कि मैं पेमेंट करने से पहले रीइंबर्समेंट का अथराइजेशन इशूइंग बैंक से इशू हो, मतलब रिसीव हो जाना ज़रूरी है। एक, एक जो है यहाँ पर जो हमारा इशूइंग बैंक है उसके पास रीइंबर्समेंट का अथराइजेशन लेटर आ जाना इशूइंग बैंक से ज़रूरी है कि हाँ भाई तुम रीइंबर्स कर दो इनके पैसे, मैं तुम्हारे पैसे जो भी तुम इनको लौटाओगे उसको मैं पे कर दूंगा, ओके। ये एडवाइजिंग बैंक, कंफर्मिंग बैंक और निगोशिएटिंग बैंक सेम हो सकते हैं, ये बात मैंने आपको पहले भी बताई है कि एडवाइजिंग बैंक का जो रोल है वही कंफर्मिंग बैंक का भी हो सकता है, वही निगोशिएटिंग बैंक का भी, सेम ही व्यक्ति तीनों रोल अदा कर सकता है। यानी रीइंबर्समेंट बैंक आप छोड़ दीजिए तो बाकी जो है सारे बैंकों का रोल ये, ये जो है अदा कर सकता है। इशूइंग बैंक अलग हो गया जिसने इशू किया, रीइंबर्समेंट वाला बैंक अलग हो गया जिसने इनको रीइंबर्स किया, इसके अलावा बाकी एडवाइजिंग बैंक और निगोशिएटिंग बैंक और कंफर्मिंग बैंक, तीनों बैंकों का रोल एक अकेला बैंक अदा कर सकता है, ठीक है। तो ये हो गई फ्रेंड्स हमारी जो है सभी तरीके के बैंकों के बारे में बातचीत, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए।
फिर भी और गहराई में जाना है तो जो वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में है वहाँ जाइए और एकदम अंदर से समझिए कि LC क्या होती है, ठीक है। Types of letter of credit की बात करेंगे। LC बहुत तरीके की होती हैं और बहुत पूछी जाती हैं, इससे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। पहला रिवोकेबल LC, एस रिवोकेबल मतलब ऐसी LC जिसको रिवोक किया जा सके, जिसे कैंसिल किया जा सके, जिसे हटाया जा सके, okay. Which can be amended or cancelled or revoked, है ना, जिसे चेंज किया जा सके, बदला जा सके, जिसे कैंसिल किया जा सके, जिसे रिवोक किया जा सके at any moment without consent of any other party, ठीक है। किसी और से डिस्कस किए बगैर इंपोर्टर ने इशू करवाई थी LC, ठीक है, इंपोर्टर को समझ में कुछ बातें नहीं है, उसने इसमें चेंजेस करवा दिए, ठीक है, एक्सपोर्टर से पूछा भी नहीं, तो ऐसी LC को हम रिवोकेबल LC कहते हैं। यहाँ पर किसी के सलाह की, किसी की सहमति की ज़रूरत नहीं है। LC में चेंजेज हो गए, LC, LC कैंसिल हो गई। अब आप सोचिए कितना रिस्की गेम हो गया। एक्सपोर्टर ने जो है क्रूड ऑयल सौ करोड़ रुपए के भेजने की तैयारी कर रखी है, पूरा पैसा खर्चा करके, और पता चल रहा है कि हमने LC ही कैंसिल कर दी, ओके। तो रिवोकेबल LC जो है रिस्की होती है, ओके, और इसे लेकिन कैंसिल किसी भी वक्त किया जा सकता है। In case negotiating bank has accepted the document under revocable LC. अब सोचिए रिवोकेबल LC थी, लेकिन जो निगोशिएटिंग बैंक था उसने डॉक्यूमेंट को एक्सेप्ट कर लिया था। LC बनी, सामान इधर उधर शिफ्ट हुआ, डॉक्यूमेंट एक्स डॉक्यूमेंट ले जा करके एक्सपोर्टर ने निगोशिएटिंग बैंक के पास जमा कर दिए और उस बैंक ने, निगोशिएटिंग बैंक ने उसको एक्सेप्ट भी कर लिया कि हाँ ठीक है, डॉक्यूमेंट सही है, मैं आपकी पेमेंट करूँगा। तो निगोशिएटिंग बैंक पेमेंट कर देगा एक्सपोर्टर को ऑब्वियसली। लेकिन अब सोचिए अगर LC इस समय कैंसिल हो जाए, इस मोमेंट पे कैंसिल हो जाए जब निगोशिएटिंग बैंक इसको पेमेंट कर चुका है, ठीक है, prior to receipt of cancellation notice, लेकिन जो इशूइंग बैंक है उसने ये नहीं बता, इन्फॉर्म नहीं किया निगोशिएटिंग बैंक को कि हमने LC कैंसिल कर दी है। यानी कि जब तक इन्फॉर्मेशन आई LC कंफर्म होने की, उसके पहले पहले डॉक्यूमेंट अगर निगोशिएटिंग बैंक ने एक्सेप्ट कर लिए हैं तो भैया अब इशूइंग बैंक के ऊपर जिम्मेदारी आती है, निगोशिएटिंग बैंक नहीं जिम्मेदार होगा, ठीक है। Then the issuing bank is liable to compensate या reimburse the same to negotiating bank, ठीक है। तो इशूइंग बैंक की जिम्मेदारी होगी कि वो कंपनसेट करे, रीइम्बर्स करे निगोशिएटिंग बैंक को। मेरी बात समझे आप मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। यानी LC, LC थी, उसके तहत सारे काम हो गए, उसके बाद एक्सपोर्टर ने ला करके जो है जो डॉक्यूमेंट थे वो निगोशिएटिंग बैंक को दे दिए, निगोशिएटिंग बैंक ने एक्सेप्ट कर लिया। इधर इशूइंग बैंक ने इन्फॉर्मेशन भेजी कि LC कैंसिल कर दी है मैंने, लेकिन भेजने से पहले ही निगोशिएटिंग बैंक ने डॉक्यूमेंट एक्सेप्ट कर लिए हैं अगर, तो इसका मतलब निगोशिएटिंग बैंक पेमेंट एक्सपोर्टर को कर देगा। और अगर ऐसी सिचुएशन बनती है तो अब जिम्मेदारी इशूइंग बैंक के ऊपर है, यानी इशूइंग बैंक को अगर LC कैंसिल करनी है तो वो तुरंत इन्फॉर्म करे किसको, निगोशिएटिंग बैंक को, कि भैया डॉक्यूमेंट मत एक्सेप्ट करना। अगर डॉक्यूमेंट निगोशिएटिंग बैंक एक्सेप्ट कर चुका है, इशूइंग बैंक को निगोशिएटिंग बैंक को पैसे देने पड़ जाएंगे, ये पैसा भरेंगे, इनके पास कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि निगोशिएटिंग बैंक की जिम्मेदारी नहीं है। आपको पहले बताना चाहिए था, मैंने डॉक्यूमेंट ले लिए, पेमेंट कर दी, अब तुम बता रहे हो कि LC कैंसिल हो गई तो हम काहे जिम्मेदार होंगे भाई। इशूइंग बैंक आपने लेट किया तो आप जिम्मेदारी लोगे, ओके। तो ये बात हमें क्लियर हो जाती है। रिवोकेबल LC इसीलिए थोड़ा सा रिस्की होती है। एक ऐसी LC जिसको कभी भी कैंसिल या परिवर्तित या रिवोक किया जा सके बिना किसी पार्टी को बताए हुए, बिना किसी पार्टी की सहमति लिए हुए, उसे रिवोकेबल LC कहते हैं। ठीक है, प्रेफरेबल नहीं होगी। देखिए इरिवोकेबल LC प्रेफरेबल होगी, रिवोकेबल नहीं होगी। इरिवोकेबल LC क्या होती है? ऐसी LC जिसको बिना किसी की, बिना पार्टीज के जो है सहमति के ना कैंसिल किया जाए करके, which can not be cancelled or amended without consent of all the parties concern. जितनी भी पार्टियां इन्वॉल्व हैं, importer, exporter, opening bank, issuing bank, है ना, एडवाइजिंग बैंक, सभी की सलाह लिए बगैर, सभी की सहमति के जिसको कैंसिल या अमेंड परिवर्तित ना किया जा सके उसे इरिवोकेबल LC कहते हैं। यही ज़्यादा चलती हैं मार्केट में, ये ज़्यादा प्रेफरेबल होती है क्योंकि इसमें रिस्क नहीं रहता है। एक्सपोर्टर ने सारा सामान भेज दिया और उसके बाद LC कैंसिल हो गई तो बड़ी दिक्कत हो जाती है, इसलिए इरिवोकेबल LC ज़्यादा चलती है। The irrevocable LC is an unconditional undertaking. ठीक है, ध्यान दीजिए, जो LC मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी ना, तो वहाँ पर बताया था कि एक कंडीशनल अंडरटेकिंग होती है ना, कंडीशनल अंडरटेकिंग मैंने बताया था कि ये LC जो है कंडीशनल अंडरटेकिंग होती है। कंडीशन ये होती है कि अगर सारे डॉक्यूमेंट दोगे तो पेमेंट हो जाएगी। लेकिन जो इरिवोकेबल LC होती है ना, अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होती है by issuing bank to make payment on submission of document as per LC। अगर document as per LC submit किए जाएंगे तो इशूइंग बैंक पेमेंट करेगा, इस बात की एक अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होती है irrevocable LC। If LC is silent about whether irrevocable or revocable, है ना, अगर LC में कुछ नहीं लिखा गया है कि ये रिवोकेबल है या इरिवोकेबल है तो इसे इरिवोकेबल LC ही माना जाता है। ध्यान देंगे, LC में कुछ लिखा नहीं है कि रिवोकेबल है या इरिवोकेबल है, तो उस केस में इसे इरिवोकेबल यानी जिसे आसानी से कैंसिल नहीं किया जा सके वही वाली LC हम मानकर चलते हैं। UCPDC 600 कहता है कि बैंकों को केवल इरिवोकेबल LC ही इशू करनी चाहिए क्योंकि इसमें रिस्क नहीं रहता एक्सपोर्टर के पास। ओके फ्रेंड, तो इरिवोकेबल LC वो होती है जिसको आसानी से कैंसिल या परिवर्तित ना किया सके, यानी कि सबकी सहमति लेकर के ही अगर कैंसिल किया जा सके तो उसे इरिवोकेबल LC कहते हैं। ये एक अनकंडीशनल अंडरटेकिंग होती है इश्यू बैंक के द्वारा कि अगर डॉक्यूमेंट आप सबमिट करते हैं एज पर LC टर्म्स तो हम पेमेंट जरूर करेंगे। अगर LC में कुछ लिखा नहीं है कि रिवोकेबल है या इरिवोकेबल है तो उसे इरिवोकेबल LC ही माना जाएगा। और U C P D C six hundred कहता है कि बैंकों को केवल इरिवोकेबल LC ही इशू करनी चाहिए। उसके बाद में ट्रांसफरेबल LC की बात करेंगे। तीसरी LC है transferable LC। Transferable LC is available to transfer in part or in full, है ना। तो जो ट्रांसफरेबल LC होती है उसे ट्रांसफ़र किया जा सकता है पूरी की पूरी या पार्ट में। ओके, उसके बाद में it can be transferred by one beneficiary first to another beneficiary second. ठीक है, तो इसको ट्रांसफ़र किया जा सकता है फर्स्ट बेनिफिशरी के द्वारा सेकंड बेनिफिशरी को। जैसे LC इशू ही मान लीजिए ए के नाम से, तो ये फर्दर इस LC को बी और सी के नाम पर इशू कर सकता है, बी और सी को ट्रांसफ़र कर सकता है। लेकिन अगर बी चाहे आगे इसे डी को देना तो वो पॉसिबल नहीं होता है, यानी सिर्फ एक बार ट्रांसफ़र होता है। मेरी बात समझे आपको? ठीक है, ये आर्टिकल 38 में डिफाइंड है U C P D C six hundred के। कौन सी चीज़? ट्रांसफरेबल LC. और LC को ट्रांसफरेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि उस LC पर ट्रांसफरेबल लिखा हो, ओके, ये भी ज़रूरी है, ओके। और transferable LC can be transfer only once. मैंने आपको बताया कि जो ट्रांसफरेबल LC होती है फ्रेंड्स, उसको सिर्फ एक ही बार जो है ट्रांसफ़र किया जा सकता है। Second beneficiary can not transfer it further. जो दूसरा बेनिफिशरी होता है उसे आगे ट्रांसफ़र नहीं कर सकता है। जैसे person A transfer the LC to B and C, person A ने LC को बी और सी को ट्रांसफ़र कर दिया। अब अगर बी और सी चाहते हैं तो इसे फर्दर ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। मेरी बात समझे? जैसे पिताजी ने जो है अपनी संपत्ति बेटे को दे दी, अब बेटा अगर उस अपने बेटे को देना चाहे तो वो पॉसिबल नहीं है। बस एक ही बार LC ट्रांसफ़र की जा सकती है, भले ही वो आप जो है तीन चार लोगों को बांट दीजिए, वो आपकी मर्जी है, क्योंकि LC फुल में भी ट्रांसफ़र होती है और पार्ट में भी हो सकता है। फिफ्टी परसेंट एक लोग को दे दीजिए, ट्वेंटी परसेंट एक लोग को, थर्टी परसेंट एक लोग को, वो आपकी मर्जी पर है, okay. An LC is said to be transferable only if it is written as transferable in LC. तो LC को ट्रांसफरेबल तभी कहिए जब उसमें लिखा हुआ हो, स्पेशली लिखा हुआ हो क्लियर आउट में कि ये ट्रांसफरेबल है, ओके। ट्रांसफरेबल LC की बात करेंगे फ्रेंड, तो जो ट्रांसफरेबल LC होती है वो फुल में भी ट्रांसफ़र होती है या पार्टों में भी ट्रांसफ़र होती है। इसमें फर्स्ट बेनिफिशरी सेकंड बेनिफिशरी को ट्रांसफ़र कर सकता है। ये आर्टिकल 38 में डिफाइंड है U C P D C six hundred के। और LC ट्रांसफरेबल होती है केवल एक बार, ठीक है, एक ही बार ट्रांसफ़र की जा सकती है। सेकंड बेनिफिशरी इसे फर्दर ट्रांसफ़र नहीं कर सकता है। उदाहरण के लिए ए व्यक्ति जो है उसने ए, ए व्यक्ति को LC इशू की गई थी, उसने फर्दर ट्रांसफ़र बी और सी और डी को कर दिया। अब अगर सी चाहता है फर्दर इसे जो है ट्रांसफ़र करना तो वो पॉसिबल नहीं है, फर्दर ट्रांसफ़र नहीं पॉसिबल, एक बार ट्रांसफ़र की जा सकती है। LC ट्रांसफरेबल तभी कही जाएगी जब ये लिखा हुआ हो LC में कि हाँ ये ट्रांसफरेबल है, अदरवाइज नहीं, ओके। उसके बाद में जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है वो रेड क्लॉज LC और ग्रीन क्लॉज LC है फ्रेंड्स, ओके। बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, हर बार आपको क्वेश्चन मिल ही जाएगा। तो रेड क्लॉज LC किसे कहते हैं? A letter of credit with advance payment, ठीक है, ये एक लेटर ऑफ क्रेडिट है जिसमें एडवांस पेमेंट की जाती है। Under this LC bank provide pre shipment finance or packing credit, ठीक है, यानी कि जहाज़ पर माल लोड होके जाने से पहले का जो लोन होता है उसे प्रोवाइड करता है to exporter for manufacturing the goods to be exporter. जिस सामान को आपको एक्सपोर्ट करना है उसको बनाने के लिए जो भी पैसों की ज़रूरत है उसके लिए जब लोन दे दे बैंक तो उसे ही रेड क्लॉज LC कहा जाता है, ठीक है। यानी जैसे मान लीजिए जो है इंडिया में फ्रिज, मैं मान लेता हूँ कि आपको फ्रिज जो है एक्सपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है फ्रिज को। अब फ्रिज को बनाने के लिए मान लीजिए आपको जो है दस करोड़ रुपए की ज़रूरत है, तो आप बैंक जाओ और दस करोड़ रुपए ले लो LC के अंतर्गत, ठीक है। तो ऐसी LC जिसमें एडवांस पेमेंट मिल जाए, यानी LC अभी जो है, LC जनरली क्या करती है, एक जो है मीडिएटर का काम करती है कि हाँ तुम सामान भेजोगे, और उसके बदले में हम तुम्हें पेमेंट करेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि नहीं, पेमेंट तो सामान भेजने की बात छोड़ो, पहले जो सामान बनाना है उसके लिए तुम लोन ले लो। तो अगर उसके लिए लोन मिल जाए तो उसे रेड क्लॉज LC कहते हैं। Letter of credit with advance payment होती है। इसमें प्री शिपमेंट के लिए या पैकिंग क्रेडिट के लिए लोन प्रोवाइड किया जाता है ताकि उस गुड्स को, जिसको जो चीज़ उसे एक्सपोर्ट करनी है, अगर हमारे देश से कार एक्सपोर्ट होनी है तो उसको बनाने के लिए, मैन्युफैक्चर करने के लिए जो भी सामान खरीदना है उसके लिए जब लोन बैंक प्रोवाइड कर दे तो उसे ही रेड क्लॉज LC कहते हैं। If after taking advance exporter do not submit the relevant document then issuing bank will bear the loss. अब एडवांस ले लिया एक्सपोर्टर ने और जो है उसको जा करके उड़ा दिया, दारू पी लिया, कुछ भी कर दिया, ठीक है, और डॉक्यूमेंट नहीं सबमिट किया कि हाँ हमने एक्सपोर्ट कर दिया है, तो उस केस में जो इशूइंग बैंक है उसकी जिम्मेदारी हुई, लॉस उसी को बियर करना पड़ेगा। यानी कि जनरली होना क्या चाहिए कि अगर एक्सपोर्टर ने आ, सामान को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो है लोन लिया हुआ तो सामान को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो भी चीज़ें खरीदनी उसको खरीदे, सामान मैन्युफैक्चर करे और एक्सपोर्ट करे, इसके अलावा और किसी पर्पज़ के लिए इस पैसे को यूज ना करे, तो उसे हम रेड क्लॉज LC कहते हैं। तो रेड क्लॉज LC क्या होती है, जिसमें एडवांस मिल जाता है, लोन एडवांस में दे देता है बैंक, ठीक है। तो रेड क्लॉज LC क्या होती है, जिसमें एडवांस पेमेंट देता है बैंक। इसमें आपको बैंक जो है प्री शिपमेंट फाइनेंस या पैकिंग क्रेडिट प्रोवाइड करता है ताकि जो गुड्स एक्सपोर्ट करना है उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए जो भी चीज़ें खरीदनी उसको बैंक खरीद एक्सपोर्टर खरीद सके, तो उसे ही रेड क्लॉज LC कहेंगे। अगर एडवांस लेने के बाद में एक्सपोर्टर मिसबिहेव करता है, यानी कि जो है सामान नहीं बनाता है, तो इशूइंग बैंक की जिम्मेदारी वहाँ पर होती है। अब रेड क्लॉज LC से ही थोड़ा और आगे चले जाइए तो उसे ही ग्रीन क्लॉज LC कहते हैं। यानी रेड क्लॉज LC वाले फीचर तो रहेंगे ही रहेंगे, साथ ही साथ में वेयर हाउस का भी फीचर आ जाएगा, तो उसे ग्रीन क्लॉज LC कहते हैं। समझते हैं इस बात को। Under this LC bank provide finance for storing goods in warehouse along with pre shipment finance और packing credit to the exporter. तो रेड क्लॉज LC क्या करती थी, एक्सपोर्टर को प्री शिपमेंट फाइनेंस या पैकिंग क्रेडिट देती थी ताकि जो चीज़ एक्सपोर्ट करनी है उसको मैन्युफैक्चर करने के लिए जो भी सामान इंडिया में ख़रीदना पड़ रहा है उसको खरीदो, इसके लिए लोन दे देती थी, है ना, उसी को ही हम पैकिंग क्रेडिट कहते हैं। तो ये तो देगा ही लोन बैंक, साथ ही साथ उसके अलावा इस LC में बैंक क्या करता है, वेयर हाउस में स्टोर करने के लिए सामान जब विदेश में जाएगा तो वहाँ वेयर हाउस में स्टोर होगा, या हमारे देश में भी वेयर हाउस में स्टोर होने के लिए भी अगर लोन प्रोवाइड कर दे। जनरली विदेशों में ही यहाँ से सामान जाता है और फिर वहाँ विदेश में एक वेयर हाउस में रखा जाता है। वेयर हाउस में क्यों रखा जाता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम सामान यहाँ से बना करके भेज देते हैं और हमारे पास ऑर्डर नहीं रहता, तो उसको वेयर हाउस में गोदाम में हम रख लेते हैं और बाद में फिर वहाँ से हम बेच देते हैं ऑर्डर के हिसाब से। ओके, तो अगर ऐसा केस है कि लोन आपको मिला हुआ है, पैकिंग क्रेडिट का लोन तो मिला ही है, साथ ही साथ वेयर हाउस के लिए भी यहाँ पर गुड्स को, सामान को रखने के लिए भी लोन बैंक प्रोवाइड कर दें, तो उसे आप ग्रीन क्लॉज LC कहेंगे। ओके, क्लियर हो गई मेरी बात। तो under this LC bank finance provide करता है वेयर हाउस में सामान को, गुड्स को स्टोर करने के लिए। विदेश में, विदेश में आपको वेयर हाउस में सामान को रखना है उसके लिए भी लोन देगा, और साथ ही साथ में पैकिंग क्रेडिट लोन या प्री शिपमेंट फाइनेंस भी आपको प्रोवाइड करता है एक्सपोर्टर, तो उसे हम ग्रीन क्लॉज LC कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बात है कि नाउ अडेज जो LC होती है ना वो स्विफ्ट मैकेनिज्म के थ्रू इलेक्ट्रॉनिकली भेजी जाती हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। Earlier LC with red and green clause would be typed out in red or green colour in order to invite the attention of exporter and negotiating bank, ठीक है। तो पहले क्या होता था कि जो एक्सपोर्टर है उसका, उसका ध्यान खींचने के लिए, जो निगोशिएटिंग बैंक उसका ध्यान खींचने के लिए जो रेड क्लॉज LC होती थी उसे रेड जो है कलर में, और जो ग्रीन क्लॉज LC होती थी उसे ग्रीन कलर में टाइप ही किया जाता था, उसी कलर में उसको टाइप ही कर दिया जाता था फ्रेंड्स, ओके, ताकि ध्यान रहे। जैसे रेड कलर में ये रेड कलर में टाइप्ड है तो ये रेड क्लॉज LC हो जाती है, अगर ग्रीन कलर में टाइप रहती तो ग्रीन क्लॉज LC हो जाती थी, ओके। तो फ्रेंड्स रेड क्लॉज LC के फीचर प्लस वेयर हाउस के लिए भी अगर फाइनेंस मिल जाए तो उसे ग्रीन क्लॉज LC कहेंगे। रेड क्लॉज LC में किस चीज़ के लिए लोन मिलता है? पैकिंग क्रेडिट के लिए, प्री शिपमेंट फाइनेंस या पैकिंग क्रेडिट के लिए लोन मिलता है। और ग्रीन क्लॉज LC में packing credit plus warehouse के लिए भी फाइनेंस मिल जाता है। वेयर हाउस जनरली जो है विदेशों में होते हैं, वहाँ पर रखा जाता है सामान को, ओके, तो उसे हम क्या बोलते हैं? ग्रीन क्लॉज LC बोलते हैं। पहले LC, अब पहले LC जो है भेजी जाती थी जनरली, अभी LC स्विफ्ट मैकेनिज्म के थ्रू जाती है। पहले LC जो है रेड कलर में या ग्रीन कलर में टाइप ही की जाती थी ताकि एक्सपोर्टर को पता चल जाए, निगोशिएटिंग बैंक को पता चल जाए। ध्यान रखेंगे रेड क्लॉज LC हो या ग्रीन क्लॉज, बहुत पूछा जाता है, ये दोनों LC जो है एंटीसिपेटरी क्रेडिट कहलाती हैं। क्या कहते हैं इन्हें? एंटीसिपेटरी क्रेडिट कहते हैं। अब जितनी भी LC फ्रेंड्स हमने यहाँ तक पढ़ी ना, अभी तक जितनी भी LC पढ़ी हैं वो फर्दर जो है उनके भी सर्टेन टाइप होते हैं, जैसे साइट LC, एक्सेप्टेंस LC और डिफर्ड पेमेंट LC। यानी जितनी भी एबव हमने LC पढ़ी हैं, within the above type of LC, LC can be sight LC, acceptance LC, deferred payment LC, ठीक है। समझते हैं थोड़ा सा ऐसे जनरल भाषा में। साइट LC का मतलब लेटर ऑफ क्रेडिट, आपने लेटर ऑफ क्रेडिट के डॉक्यूमेंट देखे और पेमेंट कर दी, पेमेंट इमीडिएटली, उसे कहेंगे साइट LC। एक्सेप्टेंस LC, आपने लेटर ऑफ क्रेडिट का डॉक्यूमेंट देखा लेकिन उसमें यूसांस पीरियड जुड़ा हुआ है। यूसांस पीरियड मतलब कुछ समय जुड़ा हुआ है, मान लीजिए जैसे 90 डेज, तो आपने LC के डॉक्यूमेंट देखे और उसका 90 डेज का यूसांस पीरियड था, 90 दिन इंतजार किया तब पेमेंट कर दी, तो उसे एक्सेप्टेंस LC कहेंगे। फिर डेफर्ड पेमेंट में भी, डेफर्ड पेमेंट मतलब ही बाद में पेमेंट होता है। यहाँ पर आपने LC के डॉक्यूमेंट देखे और उसके बाद में 90 डेज आपने वेट भी किया, दोनों बातें की। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ पर bill of exchange, bill of exchange draw किया जाता है एक्सेप्टेंस LC में, और यहाँ पर बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ नहीं किया जाता है, नहीं किया जाता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर बिल ऑफ एक्सचेंज नहीं रहता है तो जो कुछ चार्जेज वगैरह होते हैं जो है उसको भरना नहीं पड़ता है। बाकी दोनों एक ही जैसे होते हैं। थोड़ी बात आपको समझ में आई है, डिटेल में यहाँ पर बता रहा हूँ मैं। साइट LC क्या होती है? Under a sight LC साइट मतलब देखा और पेमेंट कर दी। The beneficiary is able to get the payment on presentation of document, document present किया और पेमेंट मिल गई बेनिफिशरी को, वो साइट LC कहलाती है। These LCs are DP, document against payment, DP, ठीक है, इन्हें डॉक्यूमेंट्स अगेंस्ट पेमेंट कहते हैं, मतलब डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट पेमेंट हो गई। ओके, एक्सेप्टेंस LC की बात करते हैं। In an acceptance LC the bill of exchange or drafts are drawn with certain usance period and payable upon acceptance at future date, ठीक है। तो एक्सेप्टेंस जो LC होती है इसमें बिल ऑफ एक्सचेंज या ड्राफ्ट को ड्रा किया जाता है सर्टेन यूसांस पीरियड के साथ। यूसांस पीरियड मतलब जैसे आपको जो पेमेंट होनी है वो 45 दिन बाद, 90 दिन बाद ऐसे पेमेंट होनी है, उसे यूसांस पीरियड कहते हैं। और फ्यूचर डेट में इसकी पेमेंट करनी होती है, ठीक है, तो इसे एक्सेप्टेंस LC कहते हैं। यूसांस पीरियड में भी certain number of days from the date of shipment like 90 दिन, 45 दिन, ठीक है, ऐसी LCs को डीए कहते हैं, डॉक्यूमेंट अगेंस्ट एक्सेप्टेंस। मतलब इसमें LC के डॉक्यूमेंट्स आपने लिए, एक्सेप्ट कर लिए, और उसका जितना भी यूसांस पीरियड LC में लिखा हुआ है, मान लीजिए 90 डेज, तो 90 डेज बाद पेमेंट आप करते हैं, लेकिन यहाँ पर बिल ऑफ एक्सचेंज या ड्राफ्ट को ड्रा किया जाता है, तो उसे एक्सेप्टेंस LC कहते हैं। डेफर्ड पेमेंट LC की बात करेंगे, ये ऑलमोस्ट सिमिलर होती है एक्सेप्टेंस LC की, except there is no bill of exchange or draft drawn. यहाँ पर ना तो कोई बिल ऑफ एक्सचेंज ना ही कोई ड्राफ्ट जो है ड्रा किया जाता है, बाकी सेम होता है। ओके, ड्यू डेट जो होती है वो जनरली लेटर ऑफ क्रेडिट पर ही मेंशन रहती है, इसमें LC पर ही, क्योंकि बिल ऑफ एक्सचेंज है नहीं, कोई ड्राफ्ट नहीं ड्रा हुआ तो इसमें वहाँ पर डेट ना होकर के जनरली जो है ड्यू डेट जो है कहाँ लिखी होगी, LC पर ही लिखी होगी। The absence of bill of exchange saves the beneficiary from cost of stamp duty or any other levy, ठीक है। तो यही बताया कि बिल ऑफ एक्सचेंज गायब क्यों करते हैं, क्योंकि बेनिफिशरी यानी एक्सपोर्टर के फायदा हो जाता है कि उसे स्टैम्प ड्यूटी नहीं पे करनी पड़ती या कोई और चार्जेज नहीं पे करने पड़ते हैं, ये इतना फायदा हो जाता है। बाकी दोनों एलसियाँ एक जैसी होती हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा समझ में आया होगा। साइट LC मतलब आपने डॉक्यूमेंट देखा और पेमेंट कर दी, इसीलिए डीपी कहते हैं, डॉक्यूमेंट अगेंस्ट पेमेंट, डॉक्यूमेंट दिखाया और पेमेंट कर ली। डी ए कहते हैं इसको, डॉक्यूमेंट अगेंस्ट एक्सेप्टेंस। इसमें क्या होता है कि आपने डॉक्यूमेंट देखा प्लस यूसांस पीरियड जो भी 90 दिन का टाइम था उतना वेट किया और फिर पेमेंट कर दी, लेकिन बिल ऑफ एक्सचेंज या ड्राफ्ट यहाँ पर ड्रा होता है। और जो ये तीसरी वाली LC है हमारी डेफर्ड पेमेंट, इसमें भी सेम चीज़ है। आपने बिल ऑफ एक्सचेंज मतलब आपने ये LC के डॉक्यूमेंट्स एक्सेप्ट किए और फिर यूसांस पीरियड 90 डेज का वेट किया और उसके बाद में फिर पेमेंट कर दी, लेकिन यहाँ पर क्या है, बिल ऑफ एक्सचेंज या जो है बिल ऑफ एक्सचेंज या फिर जो है ड्राफ्ट ड्रा नहीं होता है। ओके, इसे डीए कहते हैं, डॉक्यूमेंट अगेंस्ट एक्सेप्टेंस, मतलब डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट एक्सेप्टेंस ली गई है कि हाँ फ्यूचर में आपकी पेमेंट कर देंगे। ओके, तो ये हो गया। उसके बाद में अगले टाइप की LC की हम बात करेंगे। तो ध्यान रखिए कोई LC का टाइप नहीं है फ्रेंड। देखिए LC की पेमेंट कैसे होती है उसके बारे में है ये चर्चा। देखिए इसके पहले जो हमने LC की बात की है, जैसे रेड क्लॉज LC और ग्रीन क्लॉज LC, ये सब LC के टाइप हैं। ये LC की पेमेंट क्या होती उसके बाद उसके टाइप के बारे में बात कर ली हमने बीच में। साइट LC कोई LC नहीं है, एक्सेप्टेंस LC कोई LC नहीं है, LC की पेमेंट का मेथड है। ओके, क्लियर हो जाती है बात यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। अब अगला टाइप है बैक टू बैक LC। ये एक LC का टाइप है, Green clause LC, red clause LC, revocable LC, irrevocable LC, these are type of LCs, है ना। लेकिन साइट LC, एक्सेप्टेंस LC, ये उनके पेमेंट करने का मेथड होता है। Okay, back to back LC का मतलब, मतलब होता है when an LC is get issued on strength of other LC, it is called back to back LC. एक एलसी आपके पास पहले से थी, इसके, इसको गिरवी रखा, बंधक रखा, बैंक को दिया और उसके बिहाफ पे दूसरी एलसी आपने इशू करवा ली, तो इसे ही बैक टू बैक LC कहा जाता है। ठीक है, when an exporter arrange to issue an LC in the favour of local supplier to purchase goods, procure goods on strength of export LC issued in his favour, it is called back to back LC. इसकी ज़रूरत कहाँ पर पड़ती वही बता रहा है कि मान लीजिए कोई एक्सपोर्टर के पास एलसी है, ठीक है, उसको, अ, जो है वो चाहता है कि उसका जो लोकल सप्लायर है उसको कोई सामान खरीदना है, उसके लिए पेमेंट चाहिए, तो एक्सपोर्टर ने अपनी एलसी को बंधक रखा और उसके बदले में इशू करवा ली एक एलसी की, मतलब मे-, मेरी एलसी के दम पर आप एक दूसरी बंधक ना कह करके एक मेरी एलसी के बिहाफ पर आप ऐसा करिए इसी को, मतलब ये एलसी अपने आप में एक प्रमाण हो गया ना, जैसे एक बैंक गारंटी आपके पास अगर है तो इसी बैंक गारंटी को विश्वास मान करके दूसरी गारंटी इशू करवाना है, उसी टाइप की बात है कि एक्सपोर्ट के, एक्सपोर्टर के पास जो एलसी है उसको, उसको बेसिक मानिए कि हाँ ये गारंटी है और इसके आधार पर एक एलसी जो है हमारे ये जो लोकल सप्लायर है उसको इशू कर दीजिए, तो उसे बैक टू बैक LC कहेंगे। Back to back LC is for procurement of goods locally or import of goods for making the export commitment. जो बैक टू बैक LC होती है वो ज़्यादातर इशू की जाएगी किसके लिए, गुड्स को प्रोक्योर करना है लोकली, मतलब वहीं लोकल मार्केट में आपको कोई सामान खरीदना है, जैसे आपको कार मैन्युफैक्चर करके अगर एक्सपोर्ट करनी है तो कार के लिए टायर है ना, सीट कवर, लाइटिंग, इंजन, ये सारी चीज़ों की खरीदने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो अगर उसको लोकली परचेज करना है गुड्स को तो उस केस के लिए आप back to back LC issue करवा सकते हैं। या कोई ऐसा सामान है जो विदेश से इंपोर्ट होकर के आएगा, इंपोर्ट होकर के आएगा, जैसे मान लीजिए कार के इंजन हम नहीं बनाते है ना, अगर हम कार के इंजन नहीं बनाते तो वो इंपोर्ट होकर के विदेश से आएगा। जैसे जो चिप होती है लैपटॉप वगैरह की, ये कहाँ बनती है, हमारी चाइना में बनती है। तो इस केस में क्या करें, हम चाइना से सामान को इम्पोर्ट करेंगे, तो उस लिए भी जो LC है बैक टू बैक वो इशू की जा सकती है। ठीक है, तो बैक टू बैक LC आपको समझ में आ गई। जब एक LC की स्ट्रेंथ पर दूसरी LC आप इशू करवा ले जाएं तो उसे ही बैक टू बैक LC कहते हैं। इसका प्रयोग जो है लोकली गुड्स को प्रोक्योर करने के लिए या जो एक्सपोर्ट की कमिटमेंट है उसको, ए, मतलब जो है मीट करने के लिए अगर कोई गुड्स इंपोर्ट करना है तो उस केस में भी इस LC को यूज किया जा सकता है। सतवां, स्टैंड बाई LC क्या होती है? स्टैंड बाई LC और बैंक गारंटी दोनों सेम होते हैं, ऐसे समझ लीजिए। Stand by LC are similar to bank guarantee, जैसे बैंक गारंटी इशू करता है ठीक उसी तरीके से स्टैंड बाई LC, अ, जो है इशू की जाती है। स्टैंड बाई LC का मतलब ये हुआ कि स्टैंड बाई है, मतलब अभी खड़े, मतलब स्टैंड बाई है, मतलब, अ, यूज में नहीं है। इसका रोल तब आएगा जब एक तरफ से कहीं डिफ़ॉल्ट हो जाए। If importer fails to meets it obligation, importer ने सामान इंपोर्ट कर लिया लेकिन पैसे नहीं दे पा रहा है, अपनी ऑब्लिगेशन को फेल कर जा रहा है, तो एक्सपोर्टर जो है इन्वोक करेगा ऑब्लिगेशन बैंक की कि आप पे करिए, आपने कहा था कि हम पेमेंट करेंगे, भाई इंपोर्टर पैसा नहीं दे पा रहा है एक्सपोर्टर को, तो उसी केस में ही जो है इम्पोर्टर जो बैंक है इम्पोर्टर का, उसकी ऑब्लिगेशन आ जाती है कि पेमेंट करो एक्सपोर्टर को, ठीक है। तो stand by LC bank guarantee के जैसी होती है, जब इम्पोर्टर पैसे नहीं दे पाता है उसी केस में ही इसे इस इन्वोक किया जाता है कि हाँ अब जो है इस LC stand by LC अब मतलब जो है अपने मतलब उस पर आ जाती है, अपने परफॉर्मेंस में आ जाती है। जैसे फ्रेंड जो बैंक गारंटी होती है उसमें क्या होता है, देखिए बैंक गारंटी में मान लीजिए अगर आप स्कूल मतलब जो है कॉलेज में पढ़ रहे हैं, ठीक है, बीटेक वगैरह करने गए, तो बीटेक में करने जब आप गए तो आपने बैंक से लोन लिया, ठीक है, बैंक से लोन लिया तो बैंक क्या करता है कि आपके पिताजी से बोलेगा कि ऐसा करिए आप बैंक गारंटी दे दीजिए, मतलब मैं बैंक गारंटी इशू कर देता हूँ, ठीक है। तो बैंक गारंटी इशू हो गई पिताजी की, यानी फादर साहब की। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं जो है अपना लोन नहीं भर पाऊँगा तब पिताजी की जिम्मेदारी होगी कि वो बैंक का लोन भरें। अब मान लीजिए मैंने पढ़ाई की और नौकरी नहीं लगी तो मैं बैंक का लोन नहीं भर पाऊँगा, तो उस केस में बैंक गारंटी इन्वोक हो जाती है और जिम्मेदारी आती है कि फादर साहब ऐसा है कि आपने कहा था कि मैं पेमेंट करूँगा तो आप पेमेंट करिए, ठीक है। अगर ये व्यक्ति, ये जो व्यक्ति है जिसने लोन लिया था एजुकेशन के लिए, अगर वो कमाने लगा और उसने अपनी लोन भरना शुरू कर दिया तो ये बैंक गारंटी ऐसे निरर्थक है, कोई मतलब नहीं है इसका, कभी इन्वोक ही नहीं होगी। लेकिन जब इन्वोक होगी, वो कंटिजेंसी यानी कि इमरजेंसी सिचुएशन में अगर एक्टिवेट होगी तो उस केस में इसकी लाइबिलिटी बढ़ जाती है। ठीक उसी तरीके से stand by LC, LC तो है लेकिन इसका कोई रोल नहीं है तब तक जब तक कि इम्पोर्टर अपनी ऑब्लिगेशन से फेल ना हो जाए। मेरे ख्याल से आपको बात समझ में आ गई होगी। रिवॉल्विंग LC की बात करेंगे तो फ्रेंड्स रिवॉल्विंग LC का मतलब होता है जो रिवॉल्व होती रहे, एक के बाद एक के बाद जो है, है ना, बार बार जो है काम आती रहे, उसे रिवॉल्विंग LC कहते हैं। Which is initiated again after negotiation of document drawn under LC. मतलब LC के तहत जो डॉक्यूमेंट ड्रा हुए हैं उनके वजह से दोबारा री इनिशिएट हो जाए, दोबारा से जीवित हो जाए, उसे ही रिवॉल्विंग LC कहते हैं। And LC which will keep revolving is called revolving LC. जो बार बार जो है यूज में आती रहे उसे रिवॉल्विंग LC कहते हैं। If buyer request partial deliveries of ordered good at specific intervals, the bank will make the payment of each consecutive installment under revolving LC. मतलब कहने का ये है कि अगर मान लीजिए जो बायर है उसने कहा है कि हमको हंड्रेड कार चाहिए, लेकिन ऐसा करो कि जो है आप पच्चीस पच्चीस की चार बार मुझे पहुंचाओ, ठीक है। तो पच्चीस पच्चीस की चार बार पेमेंट, मतलब जो है चार बार में कार हमारे देश में इंपोर्ट होकर के आएंगी। If buyer request partial delivery, यहाँ पार्शियल डिलीवरी की बात की, पूरा नहीं, of the order good at specific interval, the bank will payment make the payment of each consecutive installment under revolving LC. तो इस केस में एक LC इशू ना हो करके, है ना, एक तरीके से रिवॉल्विंग LC इशू होगी, यानी यही LC एक बार पेमेंट करेगी पच्चीस कार के लिए, फिर यही LC अगेन पेमेंट करेगी पच्चीस LC के लिए, फिर एक बार अगेन करेगी और फिर एक बार अगेन करेगी, ये रिवॉल्व होती रहेगी, यानी सेम LC बार बार पेमेंट कर रही है। अदरवाइज एक LC के तहत एक ही पेमेंट इशू होता है, एक लेटर ऑफ क्रेडिट के अगेंस्ट एक ही पेमेंट इशू होता है। लेकिन अगर रिवॉल्विंग लेटर ऑफ क्रेडिट है तो उस केस में मल्टीपल टाइम्स पेमेंट होती है, यानी ये रिवॉल्व हो रही, बार बार जिंदा हो जा रही है। एक बार एक 25 कार के लिए पेमेंट की, फिर जिंदा हुई, 25 कार के लिए फिर पेमेंट, ऐसे करके, ठीक है। The bank is liable for total payment of all the parcel deliveries. Bank की जो जिम्मेदारी होती है कि टोटल पेमेंट करे जितनी भी पार्सल डिलीवरी, जैसा कि 100 कार के लिए का कॉन्ट्रैक्ट हो तो 100 कार का पूरा पूरा पेमेंट करेगा, वो भले ही एक बार में 25-25 ले करके डिलीवर हो रही है, बट बैंक को टोटल जो भी हंड्रेड कार का पेमेंट है वो देना होता है। ये बस गाइडलाइन ये कहती है कि सेकंड पार्सल पेमेंट तभी जो है काम आएगी जब तक पहली इंस्टॉलमेंट पे ना हो गई हो। The second partial payment is not effective until the first installment has not been paid and so forth. यानी कि पहली इंस्टॉलमेंट पे हो जाएगी तभी सेकंड इंस्टॉलमेंट की पेमेंट की जाएगी, जब सेकंड पेमेंट हो जाएगी तब थर्ड इंस्टॉलमेंट पे की जाएगी, फिर फोर्थ इंस्टॉलमेंट, इसी क्रम में ये चलता रहता है। तो ऐसी LC जो बार बार जीवित होती रहे उसे जो है रिवॉल्विंग LC कहते हैं, जो कीप रिवॉल्विंग उसे रिवॉल्विंग LC कहते हैं। कहाँ काम आती है उसमें मैंने बताया कि कोई है जो पार्सल डिलीवरी चाहता है, सौ कार उसने मंगवाई है, लेकिन उसने ये कहा है कि आप पहले पच्चीस दीजिए, फिर पचास दीजिए और फिर पच्चीस मुझे दीजिए। इस क्रम में अगर मांगा हुआ है तो एक LC इशू होगी बैंक की, लेकिन वो हर पार्सल डिलीवरी के अगेंस्ट पेमेंट करेगी, पच्चीस की करेगी, फिर पचास की करेगी, फिर अगेन पच्चीस करेगी, कुल मिलाकर के सौ जो है एल कार की पेमेंट होनी है। तो बैंक की जिम्मेदारी टोटल पेमेंट की होती है। हंड्रेड कार की बात हुई है तो हंड्रेड कार की पेमेंट होनी है, लेकिन हर पार्सल डिलीवरी की टोटल पेमेंट जितनी भी होगी वो सारी पेमेंट करनी होगी। सेकंड पार्सल पेमेंट तभी सेकंड पार्सल पेमेंट तभी इशू होगी जब फर्स्ट पार्सल इंस्टॉलमेंट जा चुकी हो। यही होता है फ्रेंड रिवॉल्विंग LC, ठीक है। तो ये हो गया फ्रेंड जो है, देखिए अब तक हमने LC क्या होती है, LC में कौन कौन सी पार्टीज इन्वॉल्व हैं और टाइप ऑफ LC, इतनी बातें यहाँ पर कवर कर ली हैं। अब हम इनको टर्म्स के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स इनको टर्म्स के बारे में बात करेंगे तो देखिए इनको टर्म्स कुल मिलाकर के ग्यारह होते हैं और इसका भी डिटेल में वीडियो जो है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। यहाँ उतना पढ़ रहे हैं जिससे आपको बातें पता चल जाएँ, समझ में आ जाए। बहुत ज़्यादा डिटेल में चाहिए तो उस वीडियो को आप रेफर कर सकते हैं। ओके, तो इनको टर्म्स की अगर बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल कमर्शियल टर्म्स। ओके, तो इनको टर्म्स की ज़रूरत क्यों होती है? देखिए फ्रेंड्स होता क्या है ना, जैसे आ, आ, अगर हम इसकी बात करें ना तो एक्चुअल में ज़रूरत क्यों पड़ी उसका थोड़ा सा समझ लेते हैं छोटी सी कहानी के थ्रू। जैसे क्या है, मान लीजिए आप ना अभी बॉम्बे में पोस्टेड हैं, मैं मान लेता हूँ आप बॉम्बे में पोस्टेड हैं और आ, आपका जो है ट्रांसफ़र कोलकाता हो जाता है, फॉर एग्जांपल, ठीक है, कोलकाता हो जाता है। ऐसे में आपका बॉम्बे में मकान है, घर है, लीज पे रखा जो भी है, ठीक है, वहाँ पर आपका बहुत सारा सामान है, इसको शिफ्ट हो करके कोलकाता में जाना है, ठीक है। तो अब आपको ज़रूरत होगी पैकर्स एंड मूवर्स की, है ना। पैकर्स एंड मूवर्स कंपनी से आपने कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा कि ठीक सर कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप ऐसा करिए हमें पचपन हज़ार रुपये दे दीजिए और हम आपका सारा सामान यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है, चलो ये तो बहुत अच्छा रहा। लेकिन आप ना थोड़ा डिटेल में बात करना भूल गए। अब उसके बाद में क्या हुआ कि जब पचपन हज़ार रुपये उसने लिए आपसे और आ करके सामान आपके मतलब घर से पूरा ला मतलब जो है लोड किया इसने ट्रक पे, ट्रक चली और उसके बाद में जब यह कोलकाता पे यहाँ पहुँची ना, तो आपका मकान मान लीजिए सेवन्थ फ्लोर पर है, यहाँ वहाँ पर हो सकता है आपका ग्राउंड पे था, यहाँ सेवन्थ फ्लोर पर है। अब ट्रक नीचे आकर खड़ी हो गई and now the packer and mover is saying कि सर हमारी जो बात हुई है ना उसमें हमने सेवन्थ फ्लोर की कोई बात नहीं की है, मैंने बस ये कहा था कि हम आपका सामान मूव कर देंगे, तो हम क्या करेंगे गेट तक यहीं छोड़कर चले जा रहे हैं, ऊपर ले जाने की जिम्मेदारी आपकी है। अब आप सोचिए कि अगर सामान आपके यहाँ नीचे उतर जाए तो सेवन फ्लोर तक ले जाना कितना ज़्यादा टीडियस टास्क होगा, कितना मतलब परेशानी भरा टास्क होगा। और पचपन हज़ार रुपये भी जा चुके हैं, अब इसमें वो शामिल भी नहीं होगा, आपको दो चार हज़ार रुपये और भी एक्स्ट्रा शामिल मतलब खर्चे करने पड़ेंगे। तो हुआ क्या, एक तरीके की मिसकम्युनिकेशन हो गई, कन्फ्यूजन हो गई, इसीलिए टर्म्स डिसाइड किए गए। अब चूँकि एक कंट्री है तो बात अलग की है, मान लो ये तो चलो अपने देश में ही बात थी कि बॉम्बे टू कोलकाता जाना था, लेकिन अगर डीलिंग आपकी जो है इंडिया टू सिंगापुर हो, बॉम्बे से सिंगापुर सामान जाना है, तो भाई इंडिया के अपनी स्टाइल है और सिंगापुर की अपनी स्टाइल है, है ना। यहाँ पर बोलते नहीं जुगाड़ से भी काम हो जाता है, थोड़ा बहुत जो है बातचीत करके भी जो है चलो दो सौ रुपये और दे दिए और उसने मान ली बात। सिंगापुर में ऐसा नहीं होता है, अगर तो उस केस में आप लोग परेशान हो जाओगे। इसीलिए इंटरनेशनल टर्म्स डिसाइड किए गए कि हाँ इस टर्म का ये मतलब है, ओके। इसीलिए इनको टर्म्स इंटरनेशनल कमर्शियल टर्म्स लेकर के आए गए हैं, okay. Parties to contract are often not aware of different trade practices in respective countries in which can be misunderstanding resulting in unnecessary dispute, है ना। तो मतलब जो कॉन्ट्रैक्ट करने वाली पार्टी है कि इंडिया की एक सिंगापुर की है, तो वो हो सकता है कि अलग अलग देशों में जो ट्रेड प्रैक्टिस जो प्रैक्टिस चलती है उसके बारे में अवेयर ना हो। इसकी वजह से क्या होगा कि मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो जाएगी, जिसकी वजह से ये कोर्ट में केस भी जा सकता है, डिस्प्यूट हो जाएगा, झगड़ा हो जाएगा, तो प्रॉब्लम होगी। इसीलिए इंटरनेशनल आईसीसी, इसीलिए ICC international chamber of commerce Paris ने इंटरनेशनल रूल पब्लिश किए हैं for the interpretation of trade term known as Incoterm, ठीक है। तो ट्रेड टर्म को इनको टर्म के नाम से पब्लिश किया गया, जिसमें हर टर्म के अपने मायने हैं। अभी हम समझेंगे उन ग्यारह इनको टर्म्स के बारे में, किस टर्म के क्या मायने हैं, ठीक है। तो आपको बात समझ में आ गई। पहली बात, इनको टर्म्स का मतलब इंटरनेशनल कमर्शियल टर्म होता है। दूसरा, इसे पब्लिश किया था आईसीसी पेरिस ने, ठीक है। इसको किसने पब्लिश किया है? इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने आ, जो है पब्लिश किया था। Incoterms define liability of sellers and buyers, मतलब इनको टर्म्स क्या करते हैं, बायर की क्या जिम्मेदारी होगी, सेलर की क्या जिम्मेदारी होगी, उसके बारे में बताते हैं। ICC publication on Incoterms has been updated several times and latest version is January 2020, ठीक है। तो इनको टर्म जो पब्लिश हुए थे फ्रेंड्स वो कई बार अपडेट किए गए हैं और जो लेटेस्ट टर्म है वो 2020 है, 2020 का है, यानी 2020 के बाद इसे रिवाइज नहीं किया गया है। और कुल मिलाकर के इनको टर्म्स कितने हैं, ग्यारह। तो हमें ये बात क्लियर हो गई। इंटर इनको टर्म्स का मतलब इंटरनेशनल कमर्शियल टर्म्स होता है, ठीक है। दु-, दुनिया भर की जो पार्टीज होती हैं उनके अलग-अलग टर्म के अलग मायने होते हैं। उसी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए इंटरनेशनल रूल्स पब्लिश किए गए हैं। किसके द्वारा? आईसीसी पेरिस के द्वारा। आईसीसी है इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इन्होंने इनको टर्म्स पब्लिश किए हुए हैं। इनको टर्म्स में सेलर और बायर की जिम्मेदारियां, अभी हम बात करेंगे तो आपको ये सारी बातें समझ में आएंगी कि मैं कह-, कहना क्या चाह रहा हूँ। सेलर और बायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी, लाइबिलिटी सेट की गई है। इनको टर्म्स को कई बार, अ, जो है अपडेट किया गया है। लेटेस्ट वाला जनवरी 2020 या 2020 के नाम से जाना जाता है। और कुल मिलाकर के इनको टर्म्स है 11, ठीक है। 11 इनको टर्म्स के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। सारे के, के बारे में बात नहीं करेंगे जो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, 4-5, उनके बारे में बात करेंगे। बाकी के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे और छोड़ देंगे, ठीक है। पहला इनको टर्म है एक्स वर्क या एक्स वेयर हाउस बोलते हैं friends, okay. In ex works liability of seller is to place the goods at his premises only, any transport method exporter country. इस बात के क्या मायने हैं समझते हैं। देखिए, जैसे, अ, अगर मैं, अ, सामान के यात्रा की बात करूँ ना, थोड़ा सा इस बात को समझते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ सेलर है, ठीक है, इसने मान लीजिए, अ, 10 कार बनाई है, ठीक है, 10 कार बनाई और उसको भेजने का काम उसका है, ठीक है। अब 10 कार अगर बनाई तो क्या होगा, यहाँ उसकी फैक्ट्री होगी, वेयर हाउस होगा सेलर की, जहाँ पर वो 10 कार बना करके यहीं पर रख देगा। अब यहाँ से आगे क्या होगा फ्रेंड्स, ये जो कार हैं किसी ट्रक में लोड होंगे, ट्रक आगे बढ़ेगा, ट्रक जा कर के आगे जो है पोर्ट में पहुँचेगा, पोर्ट मतलब बंदरगाह पे पहुँचेगा या एयरपोर्ट पे पहुँचेगा, पोर्ट से अंदर एंट्री होगी, अंदर एंट्री होगी तो यहाँ पर ट्रक आपका खड़ा होगा, यहाँ पर हो सकता है हवाई वो पानी का जहाज़ होगा जिस पर ये सामान लदेगा, फिर ये जहाज़ लेकर के जाएगा विदेश, दूसरे देश में जहाँ जाना है सामान, वहाँ पर पोर्ट पे ट्रक पे लदेगा, है ना, फिर वो पोर्ट पार होगा और पोर्ट में पार होकर के फिर उस व्यक्ति के या इम्पोर्टर के घर पहुँचेगा, इम्पोर्टर की कंपनी पहुँचेगा। ये पूरी ऐसी जर्नी यहाँ से यहाँ तक चलती है, ठीक है, ऐसे चल रही है। तो एक्स वर्क का मतलब ये होता है कि यहाँ पर जो बेचने वाला है, सेलर की जिम्मेदारी इतनी है कि वो जो भी सामान उसको बेचना है, ख-, भेजना है, वो अपनी प्रीमाइसेस में ही बना करके रख देगा। यानी अगर उसे 10 कार बेचनी है तो उसने क्या किया, 10 कार बनाई, मैन्युफैक्चर करी अपनी कंपनी में और वहीं रख दी, बात ख़त्म। इसके बाद की सारी जिम्मेदारी किसकी हुई, इम्पोर्टर की, बायर की। यानी कि अब बायर की जिम्मेदारी है कि वो वहाँ ट्रक भेजे, 10 कार उस ट्रक में लदवाए, उसको पार करके जो है पोर्ट पे पहुँचाए, पोर्ट में इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी वगैरह पे करे, फिर ट्रक पे लदवाए, ट्रक सॉरी फिर हवाई जहाज़ में लदवाए, हवा सॉरी एयरपोर्ट में जाएगा तो हवाई जहाज़ में लदेगा, समुद्री जहाज़ में जाएगा तो वहाँ लदेगा, उसका अपने देश में लाए, फिर यहाँ उतारे, पोर्ट में पार करे, है ना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो भी यहाँ पर कस्टम ड्यूटी वगैरह पार करे और फिर ला कर अपने घर पे ले आए। ये सारी जिम्मेदारी किसकी हो गई, इंपोर्टर की हुई। तो यही मतलब एक्स वर्क, मतलब अब एक टर्म डिसाइड हो गया। आपने अगर कॉन्ट्रैक्ट कर लिया एक्स वर्क का, इसका मतलब ये हुआ कि सेलर जो है आज़ाद है। किस बात से, सेलर को सिर्फ इतना करना है कि अपनी फैक्ट्री में जो भी प्रोडक्ट बनाना उसको बना करके रख दे, बस हाथ पैर जोड़ करके बैठ जाए। सारी की सारी जिम्मेदारी किसने ले ली? इंपोर्टर ने ले ली, एक्सपोर्टर का काम खत्म हो गया। ये है। अब ऐसा वर्ड एक्स वर्क बन गया, इसका मतलब अब ये पूरे दुनिया का कोई भी देश हो, एक्स वर्क अगर कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो सबको ये बात पता है कि सेलर केवल अपनी प्रीमाइसेस में ही मुझे सामान देगा, उसके अलावा कहीं सामान पहुँचाने वाला ये नहीं है। मेरी बात अब आपको समझ में आ रही होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा था, ठीक है। एनी ट्रांसपोर्ट मेथड का मतलब हुआ कि यहाँ से ट्रांसपोर्ट करने के लिए आप जो है, अ, मतलब हवाई जहाज़ के रास्ते से भी ले जा सकते हैं, पानी के रास्ते से भी सामान को ले जा सकते हैं। एक्सपोर्टर का कंट्री का मतलब ये हुआ कि एक्स वर्क अगर हो रहा है तो उसमें जो सामान होगा वो एक्सपोर्टर की कंट्री में ही रहेगा, अभी इम्पोर्टर की कंट्री में एंट्री उसकी नहीं हुई है। यही बात यहाँ पर लिखी हुई है। थोड़ा और देखते हैं, एफ सी ए आता है अगला टर्म। अगर लिखा गया कि हमारा आपका कॉन्ट्रैक्ट एफ सी ए है तो इसका मतलब होता है free carrier at at. Free carrier at का मतलब seller delivers the goods at the gate of port but not inside the port. अब क्या हुआ, सेलर की जिम्मेदारी है कि सामान बनाए, ठीक है, यहाँ सामान देखिए एक्स वर्क में यहीं तक जिम्मेदारी थी। अब क्या है कि सामान बनाएगा, उसको ट्रक पे ला देगा, ट्रक पे लाद करके पोर्ट के गेट के बाहर ला करके खड़ा कर देगा, बंदरगाह के बाहर खड़ा कर देगा, अंदर नहीं ले जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ तक की जिम्मेदारी अगर कोई निभा रहा है तो उसे free carrier at F C A बोलते हैं। अब बंदरगाह के अंदर ट्रक यहाँ खड़ा हो गया, इसके अंदर ले जाना, क्योंकि यहाँ ड्यूटी वगैरह पड़ती है, वो कस्टम क्लियरेंस वगैरह लेना पड़ता है, तो ये जिम्मेदारी अब इम्पोर्टर की, यानी यहाँ से ले करके गेट के बाहर से शुरू होकर के यहाँ तक की पूरी जिम्मेदारी अब इम्पोर्टर की हो गई। सेलर की जिम्मेदारी केवल यहाँ से पोर्ट के गेट तक थी। बात समझ में आ रही है अब आपको ना कि क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, ठीक है। तो गुड्स डिलीवर कहाँ हुई, पोर्ट गेट के, पोर्ट के गेट के बाहर, इनसाइड नहीं ले जाता है। Main carriage unpaid, any transport method, exporter country, exporter country मतलब अभी भी सामान एक्सपोर्टर की कंट्री में रहेगा एफसीए के तहत। एनी ट्रांसपोर्ट मेथड का मतलब आप हवाई जहाज़ से भी सामान अभी ले जा सकते हैं और जो है पानी के जहाज़ से भी ले जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पोर्ट की जगह पर एयरपोर्ट भी रहेगा सही, अगर एयरपोर्ट पर भी ले जाएगा तो एयरपोर्ट के गेट के बाहर छोड़ देगा। ओके, मेन कैरेज अनपेड का मतलब एक बार जो है हवाई जहाज़ पे या पानी के जहाज़ पे सामान लोड हो गया और उसके बाद में ये जो हवाई मतलब जो है पानी का जहाज़ चलेगा और दूसरी देश में पहुंचेगा, तो ये जो खर्चा होता है इसे मेन कैरेज कहते हैं। मेन भाड़ा, मुख्य भाड़ा अनपेड है, यानी F C A free carrier at में मुख्य भाड़ा कोई मतलब सेलर नहीं पे करेगा, सेलर जो है मेन कैरेज अनपेड रहता है, यानी पे नहीं करेगा। यानी समझ गए मेरी बात को। जैसे यहाँ पर था ये वाला देखिए, यहाँ पर क्या है, सामान यहाँ पर जहाज़ में लोड हुआ, फिर यहाँ से यहाँ पूरी यात्रा करके यहाँ पहुँचा और फिर यहाँ अनलोड हुआ। तो ये जो, ये जो फैसला तय हुआ है फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक का जो फैसला तय हुआ है, इसका जो भाड़ा होगा उसे मेन कैरेज कहते हैं, मेन कैरेज बोलते हैं। ओके, तो मेन कैरेज जो है सेलर नहीं पे करता, यही बात मैंने यहाँ पर आपको बताने की कोशिश की है। यानी वो जब भाई जब उसने बंदरगाह के बहरे बाहर ही रख दिया, बंदरगाह के बाहर ही जब छोड़ दिया सामान को, तो यहाँ तक तो पहुँचा ही नहीं, तो भाड़ा पे करने की तो बात ही खत्म हो गई। ओके, तो ये भी बात आपको समझ में आ जाती है। अब आता है F A S, free along ship. F A S क्या होता है? Free along ship. Seller will place the goods alongside the ship. मतलब इसमें क्या हुआ कि सेलर ने थोड़ी और हिम्मत दिखाई, ठीक है। यहाँ अगर आप वापस आओ यहाँ पर ये वाले फोटो में, यहाँ पर अब क्या है कि अभी मैंने बताया कि पोर्ट के बाहर उसने जो है खड़ा कर दिया था ना ट्रक ला करके, किसमें, एफ सी ए में, फ्री कैरियर एट में पोर्ट के बाहर लाकर खड़ा कर दिया। अब अगर वो पोर्ट के अंदर भी ट्रक लेकर के चलाए और ला करके जहाँ पर हवाई जहाज़ है या पानी का जहाज़ है उसके बगल अगर ट्रक खड़ा कर दे तो वो हो जाता है आपका F A S, free along ship. मतलब शिप के बगल, जहाज़ के बगल ला करके उसने खड़ा कर दिया है, इसीलिए उसे एफ ए एस बोलते हैं, फ्री अलोंग शिप। मतलब सेलर ने सामान को जहाज़ के बगल लाकर खड़ा कर दिया, लोड नहीं करेगा। देखिए ध्यान दीजिए, गुड्स को ला करके शिप के बगल खड़ा कर दिया है ना, लोडिंग की बात नहीं हो रही, जितनी बातें होंगी उतना ही काम होगा। यहाँ सेलर डिलीवर करा गुड्स को गेट के पोर्ट पर, यानी पोर्ट पर ही छोड़ देगा, इनसाइड नहीं घुसेगा, ये जिम्मेदारी उसकी नहीं है, एफ सी ए टर्म यही कहता है। ओके, उसी तरीके फ्री अलोंग शिप कहता है कि गुड्स को शिप के बगल ला करके खड़ा कर देगा, लोड वोड नहीं करेगा, ये बात नहीं करेगा, ठीक है। यहाँ पर लेकिन F A S free along ship में सिर्फ वाटर ट्रांसपोर्ट यूज किया जा सकता है, यहाँ पर एनी ट्रांसपोर्ट मेथड नहीं अलाउ होता है इसमें, इस जो है इनको टर्म में, ठीक है। मेन कैरेज अनपेड है यहाँ पर भी, यानी मुख्य भाड़ा अभी भी पे नहीं किया क्योंकि जहाज़ पर लादा ही नहीं, तो मुख्य भाड़ा बताया ही नहीं है। एक्सपोर्टर की कंट्री अभी भी माल एक्सपोर्टर की कंट्री में है, जब तक जहाज़ पर लद करके निकल ना जाए तब तक जो है कोई मतलब नहीं ना, एक्सपोर्टर की कंट्री में ही रहेगा। आगे बढ़ते हैं F O B free on board. अब क्या है, थोड़ा और आगे बढ़े, seller deliver the goods on port and load the goods on ship, यानी कि जहाज़ जो है जो बगल में ला करके ट्रक भाई साहब ने खड़ा किया था ना ये ट्रक, अब यहाँ लोडिंग अगर करवा दी, ट्रक में लोडिंग, ट्रक से सामान उठा करके हवाई जहाज़ पे या पानी के, पानी के जहाज़ पे, हवाई जहाज़ पे नहीं होगा क्योंकि ये सिर्फ आ, मतलब रिवर वाला या ओशन के रास्ते से ही जाएगा, ठीक है। तो अगर हवाई इसमें पानी के जहाज़ पर अगर लोडिंग करवा दी तो उसे कहते हैं, क्या बोलते हैं friends, F O B free on board, यानी कि बोर्डिंग करवा दी गई है। F O B free on board मतलब जहाज़ पर लाद दिया गया है, इसमें ओशन के मतलब वाटर ट्रांसपोर्ट ही यूज होगा। यहाँ मेन कैरेज अभी भी यानी मुख्य भाड़ा अभी भी पे नहीं किया गया, माल अभी भी एक्सपोर्टर की कंट्री में ही है। ओके, सी एफ आर ये भी पूछा जाता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स जो है एफ ओ बी और सी I F दो पूछे जाते हैं, सबसे ज़्यादा सी I F sorry हाँ एफ ओ बी और सी I F ये दो पूछे जाते हैं, फ्री ऑन बोर्ड और कास्ट इंश्योरेंस एंड फ्राइट है ना, अभी देख लेंगे उसको भी। सी एफ आर का मतलब कास्ट एंड फ्राइट होता है, seller deliver the good on board, यानी शिप पर जो है सेलर सामान को जहाज पर लाद देता है।
Seller pays the freight charges too, यहाँ पर जो है जहाज़ का भाड़ा भी पे कर देता है, यानी मेन कैरेज पेड हुआ। इसमें मेन कैरेज मुख्य भाड़ा पे किया जा रहा है, यानी समझिए यहाँ पर जैसे अभी तक फ्री ऑन बोर्ड में क्या था, शिप पर लाद दे रहा था, केवल आगे की बात नहीं की उसने, लेकिन एफ सी एफ आर में कॉस्ट एंड फ्राइट में शिप पर लादेगा भी और साथ ही साथ में जो मुख्य भाड़ा है फ्राइट चार्जेज जो हैं वो भी पे कर देगा, तो उसे आप C F R cost and freight बोलते हैं। इसमें केवल वाटर ट्रांसपोर्ट ही यूज होता है, ठीक है। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, सी I F होता है कास्ट इंश्योरेंस एंड फ्राइट। अब देखिए कास्ट एंड इंश्योरेंस का मतलब था, देखिए कॉस्ट एंड इंश्योरेंस का मतलब था कि शिप पर सामान लादा और प्लस फ्राइट भी पे कर दिया। यहाँ पर क्या है, कास्ट मतलब सामान जहाज़ पर ला देगा, फ्राइट का मतलब रास्ते का भाड़ा देगा, इंश्योरेंस भी करवा देगा सामान का, तो उसे सी I F कहेंगे। यानी इसमें और इसमें डिफरेंस इतना है कि इंश्योरेंस और जुड़ जाता है, बाकी सारा कुछ सेम है। ओके, तो सेलर क्या करेगा, गुड्स को शिप पर लाद देगा, उसके बाद में सेलर जो है मुख्य भाड़ा भी पे कर देगा, मेन कैरेज पेड रहेगा, उसके साथ साथ जो भी सामान जो है जहाज़ पर लदा हुआ है उसका इंश्योरेंस प्रीमियम भी सेलर ही पे कर देगा। यहाँ पर कौन पे करेगा फ्रेंड्स, अगर यहाँ पर मैं बात करूँ इंश्योरेंस का कौन पे करेगा, तो भाई अब सेलर की जिम्मेदारी नहीं तो किसकी हुई, इंपोर्टर या बायर की जिम्मेदारी होगी। जिन बातों को एक्सपोर्टर या सेलर नहीं करेगा उन बातों की जिम्मेदारी इंपोर्टर की ऑटोमेटिकली हो जाएगी, क्योंकि सारा काम होना ही है, कोई काम बचेगा नहीं। यहाँ पर भी केवल वाटर जो है ट्रांसपोर्ट यूज किया जाता है, ठीक है। तो इतने ही टर्म है फ्रेंड जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। सारे ग्यारह इनको टर्म्स मैंने एक साथ लिए हैं। एक्स वर्क को एक्स वेयर हाउस भी कहते हैं। ट्रांसपोर्ट का कोई भी मेथड यूज हो सकता है। यहाँ पर माल एक्सपोर्टर की कंट्री में रहेगा, देखिए एक्सपोर्टर की कंट्री माल यहाँ तक रह रहा है, ठीक है। उसके बाद में F C A free carriage at, देखिए एक्स वर्क में मैंने बताया कि गोदाम में सिर्फ जो है जहाँ पर सामान बना उस फैक्ट्री में वहीं पर ही सेलर रख देगा, बाकी सारी जिम्मेदारी इंपोर्टर की होगी। F C A free carrier at, जो एयरपोर्ट है या जो पोर्ट है, जो बंदरगाह है, उसके गेट तक जो है जहाज़ मतलब ट्रक में सामान ला करके रख देगा उसके, यानी ये जो है पोर्ट के अंदर नहीं जाना चाहता है, पोर्ट के अंदर जाएगा तो उसको चार्जेज पे करने पड़ेंगे, कस्टम ड्यूटी वगैरह पे करने पड़ेंगे, उससे बचना चाहता है। तो इसलिए एफ सी ए का मतलब हुआ केवल जो है एयरपोर्ट के या पोर्ट के बाहर जो है ट्रक ला करके खड़ी करने की जिम्मेदारी सेलर की होती, बाकी सारी जिम्मेदारी किसकी होगी, इम्पोर्टर की होगी। तो कोई भी ट्रांसपोर्ट मेथड यूज हो सकता है, यानी हवा हवाई जहाज़ से भी भेजा जा सकता है और पानी के जहाज़ से भी। यहाँ पर माल कहाँ रहता है, एक्सपोर्टर की कंट्री में ही अभी भी रहता है। F S free along ship मतलब जो है ट्रक अंदर घुसा और जो है हवाई जहाज जो पानी का जहाज़ उसके बगल खड़ा कर दिया गया, तो फ्री अलोंग शिप हो गया, यानी इधर हवा इधर जो है आपकी पानी की जहाज़ है और इधर ट्रक खड़ा कर दिया आपने बगल बगल, तो उसे F S free along ship बोलते हैं। यहाँ पर अब वाटर के थ्रू ही जो है आ, सामान जाएगा। एक्सपोर्टर की कंट्री में अभी भी माल है। F O B free on board, free on board का मतलब होता है कि जहाज़ पर सामान लाद भी दिया जाएगा, ओके, तो उसे फ्री ऑन बोर्ड बोलते हैं। ये वाटर ट्रांसपोर्ट के थ्रू होता है, इसे ये एक्सपोर्टर की कंट्री में ये बात होती है, ठीक है।
अभी भी सामान एक्सपोर्टर की कंट्री में है, वाटर के थ्रू ही ये सामान जाएगा। सी एफ आर में कास्ट एंड फ्राइट मतलब जो है जहाज़ पर सामान लदेगा और साथ ही साथ में मुख्य जो भाड़ा है वो भी पे कर दिया जाएगा, वाटर ट्रांसपोर्ट का यूज होगा। और कैरेज मतलब कहने का अब एक्सपोर्टर की कंट्री छूट जाती है यहाँ पर सी एफ आर के केस में। अब रास्ते में सामान है, माल कहाँ है, रास्ते में है, कैरेज वाली स्थिति में होता है, अब एक्सपोर्टर की कंट्री में नहीं रह जाता है। सी I F का मतलब होता है कास्ट इंश्योरेंस एंड फ्राइट, तो यहाँ पर जहाज़ में सामान लोड होगा, उसका इंश्योरेंस भी पे करेंगे और उसका जो है मुख्य भाड़ा भी पे करेंगे, वाटर ट्रांसपोर्ट का यूज होगा और अब भी सामान आपका रास्ते में होगा। सीपीटी होता है कैरेज पेड टू, बस केवल फुल फॉर्म समझ लीजिए, कोई भी ट्रांसपोर्ट मेथड यूज हो सकता है, ये भी अभी भी सामान रास्ते में है। सीआईपी होता है कैरेज एंड इंश्योरेंस पेड, यहाँ पर कैरेज यानी मुख्य भाड़ा पे किया गया है और इंश्योरेंस पे किया गया है ना, दोनों पे किया गया। सीपीटी कैरेज पेड टू और सीपीआईपी कैरेज और इंश्योरेंस पेड टू, ठीक है, एनी ट्रांसपोर्ट मेथड और अभी भी सामान रास्ते में है। तीन और बचते हैं, ये डेस्टिनेशन कंट्री यानी कि जिसने सामान मंगवाया है उसकी कंट्री में पहुँच जाता है, ये तीन को टर्म। डीएटी का मतलब टर्मिनल तक डिलीवर होगा, डीएपी का मतलब डिलीवर एट प्लेस होगा, डीडीपी का मतलब डिलीवर ड्यूटी पेड हो जाएगा, मतलब टर्मिनल पर मतलब जो है बंदरगाह पर ही सामान छोड़ दिया जाएगा, प्लेस मतलब जहां आपकी इंपोर्टर की फैक्ट्री है वहां तक पहुंचाएगा और पहुंचाने के साथ साथ जो कस्टम ड्यूटी वगैरह वो भी पे कर देगा, तो डीडीपी हो जाता है। कोई भी ट्रांसपोर्ट मेथड यहाँ यूज हो जाएगा, क्यों, ठीक है, उसके बाद में डेस्टिनेशन कंट्री में होता है। बस इतनी सी बात केवल फ्रेंड्स जो है फुल फॉर्म याद रखिए, बाकी जो इनको जितने इनको टर्म थे इंपॉर्टेंट वो सारे मैंने आपको समझाए हैं। एक्स वर्क का मतलब होता है जो आपसे यहाँ पर पूछा जाता है फ्रेंड ना, उसमें ज़्यादातर आपसे फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। और दूसरी चीज़ जो आपसे पूछी जाती है कि मतलब इस जैसे मैंने आपको बताया ज़्यादातर एफ ओ बी और सी I F पूछे जाते हैं, तो एफ ओ बी में क्या क्या चीज़ें कवर होती हैं, फ्री ऑन बोर्ड में क्या क्या होगा, सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होगी, बायर की क्या होगी। तो देखिए फ्री ऑन बोर्ड का मतलब सामान जहाज़ पर लद जाएगा, लोड कर दिया जाएगा, इसका मतलब सेलर की जिम्मेदारी यहाँ तक होती है, बाकी की जिम्मेदारियाँ बायर की होती हैं। तो आपको एक अंदाज़ा लगा करके है ना कि मतलब सेलर की जिम्मेदारी वहाँ तक है, जिसका मतलब इसके पहले के काम सेलर करेगा, इसके बाद के काम बायर करेगा। ओके, ठीक है, तो ये हो गए इनको टर्म्स फ्रेंड्स आपके। अब आगे बढ़ेंगे और U C P D C six hundred की बात करेंगे, और U C P D C six hundred पर ही हमारा ये पूरा बाकी का लेक्चर मेरे ख्याल से जितनी भी गाइडलाइंस है ना फ्रेंड्स जो है आपकी लेटर ऑफ क्रेडिट से रिलेटेड, वो सारी U C P D C six hundred में ही आती हैं। तो पहली बात इसका full form U C P D C six hundred uniform customs and practices for documentary credit होता है, uniform customs and practices for documentary credit होता है। U C P D C were first framed by I C C, तो you C P D C जो है वो भी I C C international chamber of commerce ने ही बनाया था 1933 में। देखिए इनको टर्म भी अभी हमने देखा था, इनको टर्म भी जो है आईसीसी ने ही बनाया था ना, इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने ही बनाया था। और U C P D C six hundred या you C P D C जो है वो भी किसने बनाया है, आईसीसी ने ही बनाया है okay uniform customs and practices for documentary credit यानी डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट LC को फ्रेंड डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट भी कहते हैं, ध्यान दीजिएगा इस बात को। लेटर ऑफ क्रेडिट यानी चिट्ठी है तो उसी को डॉक्यूमेंट भी कहते हैं, डॉक्यूमेंट्री क्रेडिट भी कह दिया जाता है। Uniform customs and practices for documentary credit होता है। यूसीपीडीसी को आईसीसी ने फ्रेम किया है, इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने किया हुआ है। यूसीपीडीसी जो गाइडलाइन है उसको छः बार अपडेट किया गया है और अभी जो है यूसीपीडीसी सिक्स हंड्रेड है। इसका मतलब इसके पहले five hundred, four hundred, three hundred, two hundred ऐसे था, ठीक है। तो छः बार अपडेट किया गया, अभी यूसीपीडीसी सिक्स हंड्रेड है जो कि एक जुलाई दो हज़ार सात से जो है इफेक्टिव है। उसके बाद कोई नया वर्जन अभी तक नहीं आया हुआ है। नॉर्मली जो है छः साल पाँच साल पे आता था, लेकिन अभी तक कोई नया नहीं आया। तो U C P D C six hundred latest version है, ये एक जुलाई 2007 से इफेक्टिव है। U C P D C six hundred में टोटल थर्टी नाइन आर्टिकल हैं। कितने आर्टिकल हैं फ्रेंड? टोटल थर्टी नाइन आर्टिकल हैं। उसके बाद में अगर जो है मान लीजिए लेटर ऑफ क्रेडिट के टर्म में और U C P D C six hundred के टर्म में अगर कोई कंट्राडिक्शन आती है तो LC की जो गाइडलाइन होगी वो प्रिवेल करेगी, ध्यान रखिएगा। अगर LC का टर्म कुछ और कहता है, U C P D C six hundred का कुछ और कहता है, तो जो LC वाले होते हैं उनके प्रिवेल करने के ज़्यादा चांसेज होते हैं। U C P D C six hundred जो है खुद ऑटोमेटिक LC पर बाय डिफ़ॉल्ट अप्लाई नहीं होता है, बल्कि एक स्टेटमेंट जो है LC में डालना पड़ेगा, इनकारपोरेट करना पड़ेगा कि हाँ ये LC U C P D C six hundred को कैपे मतलब जो है एक्सेप्ट करती है। Okay, as per U C P D C banks are concern with documents only, invoice, bill of lading, अभी पढ़ेंगे bill of lading, इंश्योरेंस, ठीक है। तो मतलब U C P D C जो है सिक्स हंड्रेड कहता है कि बैंकों का कंसर्न केवल डॉक्यूमेंट से लेना देना होता है, सामान से कोई लेना देना नहीं होता है। इनवॉइस प्रॉपर दो हमें, bill of lading दो हमको, इंश्योरेंस के कागजात दिखाओ, वो सब दिखाओ, गाड़ी कहाँ है उससे नहीं मतलब है, कागजात दिखाओ तुम, ड्राइविंग लाइसेंस दिखा दो हमको, हमको तुम जो है अपना डी डी एल दिखा दो, आर सी बुक दिखा दो, है ना। उसके बाद में इंश्योरेंस है, पोल्यूशन है, ये सब दिखाओ, गाड़ी कहाँ है उससे मतलब नहीं है, ठीक है। तो मतलब ऐसे समझाने के लिए बोल रहा हूँ मैं ये बात, ओके। तो बैंक कंसर्न होते हैं डॉक्यूमेंट्स के लिए। Banks are not concern about the quality of goods contract between parties. Party के बीच में क्या कॉन्ट्रैक्ट हुआ हमें मतलब नहीं है, क्वालिटी कैसी है हमें इस, इससे लेना देना नहीं होता है, बैंक का इसका कोई कंसर्न नहीं होता, बैंक सिर्फ डॉक्यूमेंट में डील करते हैं, ठीक है। ये मैं इसको आपको रिवाइज नहीं करवा रहा हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत समय लग जाएगा, लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार वॉक थ्रू करते हुए जाते हैं, एक काम करिएगा आप लोग दोबारा एक बार इसको देख लीजिएगा, ओके। फाइव बैंकिंग डेज अभी मल्टीपल टाइम्स पढ़ेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। निगोशिएटिंग बैंक, कन्फर्मिंग बैंक और इश्यू बैंक को पाँच बैंकिंग डेज दिए जाते हैं कि वो डॉक्यूमेंट को एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकें। ये एज पर यूसीपीडीसी के आर्टिकल चौदह के तहत होता है। निगोशिएटिंग बैंक हो, कन्फर्मिंग बैंक हो, इशूइंग बैंक हो, इन सभी को डॉक्यूमेंट सबमिट होने के पाँच बैंकिंग डेज के अंदर में एक्सेप्ट करना होता है या रिजेक्ट करना होता है, इससे ज़्यादा का समय आप नहीं ले सकते हैं। सवाल यह है कि बैंकिंग डेज किसे कहेंगे, तो U C P D C six hundred का आर्टिकल टू डिफाइन करता है। बैंकिंग डेज उसे कहते हैं a day on which a bank is regularly open, एक ऐसा दिन जब बैंक रेगुलरली ओपन हुआ है और जैसे यूजुअली टास्क परफॉर्म किए जाते हैं बैंक खुलने पर वैसे ही परफॉर्म किए जाए तो उसे बैंकिंग डे कहते हैं, ठीक है, फाइव बैंकिंग डेज मिलेंगे। उसके बाद में एक छोटी सी बात यहाँ जान लीजिए, डॉकडेक्स क्या होता है। डॉकडेक्स होता है D O C D E X is one of the option available to the parties in L C to resolve L C dispute. अगर मान लीजिए एल सी में डिस्प्यूट हो गया है, मतलब लेटर ऑफ क्रेडिट था लेकिन दोनों इंपोर्टर एक्सपोर्टर के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट हो गया है तो R B I, SEBI, F B I कहीं नहीं जाना है, they can apply for D O C D E X, DOCDEX में अप्लाई करेंगे। जैसे नहीं अपना झगड़ा हो जाए ज़मीन का तो हम लोग कोर्ट जाते हैं, वैसे ही एलसी में अगर झगड़ा हो जाए तो हम कहाँ जाएंगे, D O C D E X DOCDEX option available होता है अगर एलसी में दो पार्टी के बीच में झगड़ा हो जाए तो। अब U C P D C six hundred में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की हम बात करेंगे, ठीक है। अमाउंट इन एलसी, अगर एलसी में अमाउंट के बारे में क्या कहा गया है, टेन परसेंट मतलब मैं अभी आपको समझा देता हूँ। As per Article 30 of UCPDC 600, if amount in LC is written with word about or approximate, then variation of plus minus ten percent is allowed in amount of LC. मतलब कहने का कि यू मतलब LC में जो अमाउंट लिखी हुई ऐसे लिखी हुई, जैसे अबाउट दो बीस हज़ार यू एस डी या अप्रॉक्स बीस हज़ार यू एस डी, अगर ऐसे लिख दिया गया है, एग्जैक्ट नहीं लिखा गया है, अबाउट शब्द जोड़ दिया गया है पहले या अप्रॉक्स पहले लगा दिया गया है, अगर ऐसा करता है कोई तो plus ten percent minus ten percent का वेरिएशन बैंक अलाउ करेगा। मतलब कहने का एलसी में लिखा हुआ है अबाउट बीस हज़ार डॉलर, तो अगर बिल जो है प्रेजेंट करता है एक्सपोर्टर इक्कीस हज़ार डॉलर का तो एक्सेप्टेबल होगा। क्यों? क्योंकि दो बीस हज़ार का दस परसेंट तक वेरिएशन अलाउ है, बीस हज़ार का दस परसेंट अगर आप जोड़ोगे तो बाईस हज़ार डॉलर होगा। तो अगर बाईस हज़ार डॉलर तक का बिल अगर देता है या अट्ठारह हज़ार तक का डॉलर तक का बिल देता है एक्सपोर्टर, तो दोनों केसेस में एक्सेप्टेबल होगा। ओके, मेरी बात समझ गए आप ये क्या कह रहा हूँ मैं? अगर अमाउंट के साथ दो कीवर्ड कौन कौन से, अबाउट या अप्रॉक्सीमेट प्रीफिक्स कर दिया जाए, जोड़ दिया जाए शुरू में, तो दस परसेंट तक का वेरिएशन बैंक अलाउ करेगा, इसीलिए यहाँ दस परसेंट मैंने लिखा हुआ है। ओके, तो अमाउंट में कितने परसेंट का वेरिएशन, अगर अबाउट या अप्रॉक्सीमेट वर्ड लगा हुआ है तो दस परसेंट प्लस माइनस ओके है। Quality sorry quantity in L C, अगर मान लीजिए क्वांटिटी मतलब सौ पीस, दो हज़ार पीस, ऐसे क्वांटिटी कितनी है तो उसमें पाँच परसेंट का वेरिएशन। लेकिन कब, as per article thirty of U C P D C six hundred, if quantity of goods is not specified in L C. अब आप ये कहोगे कि सर अगर क्वांटिटी स्पेसिफाइड ही नहीं है तो पाँच परसेंट या माइनस पाँच परसेंट प्लस पाँच परसेंट का वेरिएशन देंगे किस पर? सही क्वेश्चन है ना मेरा, समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। अगर क्वांटिटी ऑफ गुड्स जो है एलसी में नहीं लिखी है तो क्वांटिटी में जो है माइनस प्लस पाँच परसेंट का वेरिएशन अलाउ होता है। लेकिन आपका सवाल होगा कि जब क्वांटिटी लिखी नहीं, मैंने बताया ही नहीं कि एक हज़ार साइकिल, एक हज़ार कार मैं आपको भेज रहा हूँ, तो पाँच परसेंट वेरिएशन किस बात का? तो फ्रेंड्स यहाँ जो कहने का मतलब है एलसी में नहीं लिखा है, लेकिन जो इनवाइस है, जो आपके पास और डॉक्यूमेंट है, वहाँ पर लिखा हुआ है। समझ गए मेरी बात को? तो जो अदर जगहों पर लिखा है एलसी में नहीं लिखा गया है, अगर क्वांटिटी नहीं लिखी गई है गुड्स की एलसी में, बाकी जगहों पर लिखी हुई है, जो और डॉक्यूमेंट्स आप दे रहे हैं वहाँ लिखी हुई है, तो उसमें आप पाँच परसेंट का वेरिएशन जो है अलाउ करेंगे प्लस माइनस में।
एग्जाम्पल के तौर पर when issuing bank observe, uh, when the issuing bank observed in the LC, it is found that there is a variation of 2% in quantity of goods supplied by exporter. Is it tolerable? मतलब कहना है कि, अ, LC को जब ऑब्जर्व किया इशूइंग बैंक ने तो देखा कि जो क्वांटिटी है उसमें 2% का वेरिएशन है। LC में कहीं क्वांटिटी नहीं लिखी थी, लेकिन जो इनवाइस आई हुई है उसमें जो है जो क्वांटिटी लिखी हुई है मान लीजिए 10,000 है, जबकि जो सप्लाई आई है वो 10,000 से कम आई हुई है, 2% का कमी आया हुआ है, तो क्या एक्सेप्टेबल है? तो यस, अगर क्वांटिटी LC में नहीं लिखी गई है तो प्लस पाँच परसेंट से लेकर माइनस पाँच परसेंट के बीच का वेरिएशन is okay. Clear हो गई मेरी बात यहाँ पर, ठीक है। तो क्वांटिटी में कितने परसेंट का वेरिएशन? 5% का। अमाउंट में कितने परसेंट का वेरिएशन? फ्रेंड्स अमाउंट में 10% का वेरिएशन अलाउ होता है। कितने परसेंट का? 10% का अमाउंट में वेरिएशन अलाउ होता है। ओके, एक्सपायरी डेट की बात करते हैं। LC की एक्सपायरी डेट की अगर हम बात करें, अगर एक्सपायरी डेट के दिन छुट्टी है, हॉलीडे ऑन एक्सपायरी डेट, अगर एक्सपायरी डेट के दिन छुट्टी है तो LC जो है अगले बैंकिंग डे पर निगोशिएट होगी। If expiry date of LC falls on holiday declared for bank, then LC will be negotiated on next banking days. Banking day जिस दिन बैंक खुला हो, ओके। तो अगर LC जो लेटर ऑफ क्रेडिट है उसकी एक्सपायरी डेट मान लीजिए जैसे 26 जनवरी है, 26 जनवरी 2023 है LC की एक्सपायरी डेट, और 26 जनवरी को हमें पता है कि बैंक बंद रहेगा, तो नेक्स्ट बैंकिंग डे मान लीजिए 27 को अगर बैंक खुलता है तो 27 को, अगर 28 को खुलता है तो 28 को निगोशिएट होगी LC। Okay, उसके बाद में एक और कॉन्सेप्ट यहीं पर ही एक्सपायरी डेट में ही फोर्स मेज्यूर का कॉन्सेप्ट आता है। पूछा जाता है कि फोर्स मेज्यूर का क्या मतलब होता है, तो फ्रेंड्स फोर्स मेज्यूर का मतलब होता है कि जैसे, अ, बैंक बंद है, किस दिन, जिस दिन LC की एक्सपायरी डेट है उसी दिन बैंक बंद है, लेकिन बैंक बंद किस वजह से है, स्ट्राइक हो गई है बैंक में, कोई दंगा हो गया है शहर में, कोई टेररिस्ट एक्टिविटी हो गई है, या कोई एक्ट ऑफ गॉड जैसे भूकंप है ना, या बाढ़, कुछ भी इस तरीके का हो गया है, तो उस केस में ये जो केस होता है इसे फोर्स मेज्यूर कहते हैं फ्रेंड्स। ओके, फोर्स मेज्यूर का मतलब अब आप समझ गए होंगे कि बैंक बंद है लेकिन जो है ऐसे जनरली नहीं बंद है, स्ट्राइक हो गई है, दंगा हो गया है, टेररिस्ट ने हमला कर दिया है, कोई भगवान की तरफ से अनहोनी हो गई है, मतलब त्रासदी हो गई है, एक तरीके से डिजास्टर हो गया है, तो उस केस में फोर्स मेज्यूर इसे कहते हैं। और अगर LC की एक्सपायरी इस डेट पर होती है तो इसे एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। Expiry date of LC will not be extended, ये बात ध्यान रखेंगे, LC की जो एक्सपायरी डेट है वो एक्सटेंड नहीं की जाएगी। Bank will not honour or negotiate LC that expiring during force majeure event, ठीक है, इवेंट होगा। अगर फोर्स मेज्यूर इवेंट के दौरान कोई LC जो है एक्सपायर कर जाती है तो उसको बैंक ऑनर नहीं करेगा, निगोशिएट नहीं करेगा। तो अब क्या होगा फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए जो है ऑनर नहीं करेगा, निगोशिएट नहीं करेगा, तो क्या होगा भाई, तो उस केस में in this case the exporter need to get the expiry date extended by amendment in LC। पहले LC में अमेंडमेंट करवा करके एक्सपायरी डेट और आगे बढ़वाइए, उसके बाद में फिर निगोशिएशन होगा। ओके, U C P D C six hundred में जो टेररिज्म शब्द है वो इसी में ऐड किया गया। इसके पहले जो टेररिज्म एक्टिविटी कहा गया है, टेररिस्ट एक्टिविटी, ये जो है जोड़ा नहीं गया था फोर्स मेजूर में। मतलब कहने का पहले का जो फोर्स मेजूर था उसमें स्ट्राइक, रॉयट है ना, और एक्ट ऑफ गॉड तो था, लेकिन टेररिस्ट एक्टिविटी नहीं था। लेकिन U C P D C six hundred ने टेररिज्म शब्द को भी यहाँ पर जोड़ दिया है। तो अगर LC की एक्सपायरी डेट जो है, है ना, फोर्स मेजूर इवेंट की वजह से बैंक बंद रहता है, स्ट्राइक हो गई, रायट हो गया, एक्ट ऑफ गॉड हो गया और एक्सपायरी डेट जो है पड़ गई, बैंक बंद है, तो उसे एक्सटेंड नहीं किया जाएगा। अगर LC जो है एक्सपायर हो रही है फोर्स मेजूर इवेंट की वजह से, तो उसको बैंक ऑनर नहीं करेगा, निगोशिएट नहीं करेगा, बल्कि एक्सपोर्टर को बैंक को रिक्वेस्ट करके इसकी एक्सपायरी डेट को बढ़वाना होगा अमेंडमेंट के थ्रू, और तब जा करके इसकी पेमेंट होती है। ओके, और टेररिज्म जो कीवर्ड है, ये जो वर्ड है, इसको U C P D C six hundred में ही ऐड किया गया था। उसके बाद में अगली बात करेंगे प्रेजेंटेशन ऑफ डॉक्यूमेंट, मतलब जो डॉक्यूमेंट है U C P D C six hundred कितने दिन में प्रेजेंट करने के लिए बोलता है, ठीक है। आर्टिकल थ्री कहता है U C P D C six hundred का कि if L C, if the in L C the expiry date is written as on or about with the date, then plus minus five days variation is allowed. अगर मान लीजिए LC में एक्सपायरी डेट के साथ में, जैसे LC है उसमें आपने लिखा है ऑन are about बीस जुलाई दो हज़ार बाईस, तो इसका मतलब हुआ कि एग्जैक्ट नहीं लिखा आपने, ये नहीं लिखा एक्सपायरी डेट कितनी है, तो ट्वेंटी जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी टू नहीं लिखा आपने, आपने ऑन are about लिख दिया, ऑन are about twenty July दो हज़ार बाईस, तो इसका मतलब कि प्लस पाँच दिन इधर और माइनस पाँच दिन इधर, मतलब पंद्रह जुलाई से लेकर के फ्रेंड्स पच्चीस जुलाई के बीच में कभी भी LC को मतलब जो है बैंक में प्रेजेंट किया जा सकता है। Then the documents can be presented from पंद्रह जुलाई टू ट्वेंटी फाइव जुलाई। ओके, तो ये भी ध्यान रखेंगे कि अगर ऑन are about लिखा हुआ एक्सपायरी डेट के साथ तो प्लस माइनस फाइव डेज का वेरिएशन अलाउ होता है। ये क्वेश्चन आपसे ऐसे ही पूछा जाएगा, मैंने तो यहाँ बता दिया, लेकिन वो आपसे पूछेंगे कि मतलब जो है LC की एक्सपायरी डेट में अगर जो है ऑन are about word लिखा हुआ है तो कितने दिन का वेरिएशन अलाउ कर सकते हैं, प्लस टेन डेज का, प्लस फाइव डेज का, प्लस थ्री डेज का, तो ऐसे ध्यान रखेंगे प्लस माइनस फाइव डेज का। रिव्यू ऑफ डॉक्यूमेंट का ये बात हमने कई बार वैसे कर दी है फाइव बैंकिंग डेज वाली, कि U C P D C six hundred का आर्टिकल फोर्टीन कहता है कि इशूइंग बैंक हो, चाहे आपका कन्फर्मिंग बैंक हो, चाहे निगोशिएटिंग बैंक हो, इन सभी को डॉक्यूमेंट रिसीव होने के अगले फाइव बैंकिंग डेज में एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर देना होता है, उसे एग्जामिन कर लेना होता है। ये बहुत पूछा था, इसलिए दो तीन बार जिक्र कर दिया मैंने। फिर एक छोटी सी बात समझेंगे, पार्सल शिपमेंट क्या होती है। Parcel shipment as per article thirty one U C P D C six hundred का आर्टिकल थर्टी वन कहता है, आर्टिकल उतना याद रखना बहुत ज़रूरी नहीं है। If same vessel is use to deliver the goods to the buyer even though the goods are loaded in same ship are different dates, still it is not consider partial shipment. ठीक है, तो मतलब ये कह रहे हैं कि मान लीजिए जैसे कुल मिलाकर के 400 कार जो है कहीं पहुंचानी थी, अब क्या हुआ कि एक, एक जहाज़ लेकर के आप चले, आज जो है एक तारीख को जो है 100 कार आपने लोड की, फिर आगे जहाज़ लेकर गए 2 तारीख को आपने फिर जो है 100 कार लोड की, फिर आगे 6 तारीख को आपने फिर जो है 200 कार लोड की, तो कुल मिलाकर के आपने 400 कार एक ही गाड़ी में लोड कर ली। तो कुल मिलाकर के 400 कार आपने थ्री डिफरेंट डिफरेंट डेट पर अगर लोड की हैं तो इसे पार्शियल शिपमेंट नहीं कहा जाएगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे, एक ही गाड़ी अगर यूज हो रही है तो उसे पार्शियल शिपमेंट नहीं कहेंगे। पार्शियल शिपमेंट तब होगा जब 100 कार एक, एक जो है शिप में लदे और पहुंच जाए, 200 दूसरी शिप में लदे और पहुंच जाए, फिर 100 दूसरी शिप में लदे और पहुंच जाए, तो उसे पार्शियल शिपमेंट कहेंगे। इस केस को पार्शियल शिपमेंट नहीं कहते हैं। जैसे एक बायर ने 300 कार का ऑर्डर किया है, एक्सपोर्टर ने क्या किया, फर्स्ट जून को 100 कार लोड की और सेम शिप में 6 जून को 200 कार लोड की, तो एक्सपोर्टर दो BILL OF LADING देगा, भाई दो, दो बिल पेश करेगा क्योंकि दो डिफरेंट डिफरेंट डेट पर लोडिंग हुई है। और फाइनली जो है वही सेम शिप बायर की कंट्री में 300 कार लेकर पहुंचता है, तो ये एक पार्शियल शिपमेंट है। तो ये पार्शियल शिपमेंट नहीं है। पार्शियल शिपमेंट मतलब अब आप समझ गए होंगे कि कुल 300 कार जानी थी, उसमें से 100 कार आपने लोड की एक, एक जो है शिप में और पहुंचा दिया, फिर दूसरी शिप मंगवाई और उसमें 200 कार लोड की और उसको पहुंचा दिया, ये पार्शियल शिपमेंट है। लेकिन आपने क्या किया, 300 कार थी, एक शिप में पहले 100 कार लोड की, फिर कुछ दिन बीते कोई दूसरी कंट्री पहुंचे और वहाँ पर 200 कार और लोड कर ली उसी शिप में। अगर आपने सेम शिप में 300 कार का वादा किया था, 300 कार में ले करके पहुँचे हैं 300 कार को, तो इसे पार्शियल शिपमेंट नहीं माना जाता है। ठीक है, अब बात करेंगे submission of transport document. Transport document को सबमिट करने के लिए कितना समय मिलता है। Document showing the proof of export of goods should be presented और submitted to the bank within 21 day from date of shipment. ठीक है, तो शिपमेंट की डेट से 21 दिन के अंदर अंदर डॉक्यूमेंट सबमिट हो जाना चाहिए। ठीक है, जिसमें एक्सपोर्ट हो गया है सामान, गुड्स को एक्सपोर्ट कर दिया गया, इसका प्रूफ होना चाहिए। उस डॉक्यूमेंट को बैंक को कितने दिन में प्रेजेंट सबमिट कर देना चाहिए, शिपमेंट के 21 दिन के अंदर, from the date of shipment 21 days में डॉक्यूमेंट को सबमिट कर देना होता है। ठीक है, समझ गए आप। एक्सपोर्ट कर दिया है आपने सामान, इस बात का सबूत आपको बैंक में शिपमेंट की डेट से 21 डेज के भीतर में सबमिट कर देना चाहिए। अब मंथ का इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या हुआ, वही you, U C P D C में जैसे अगर LC में लिखा है बिगनिंग ऑफ मंथ, तो इसका मतलब सभी देशों के लिए 1 तारीख से 10 तारीख तक का जो समय होगा उसे बिगनिंग ऑफ मंथ माना जाएगा। मिडिल ऑफ मंथ का मतलब 11 तारीख से 20 तारीख को माना जाएगा। एंड ऑफ द मंथ 21 तारीख से 30 तारीख माना जाएगा, या अगर फरवरी है तो 28 जो भी दिन होते हैं। ठीक है, first half of the month का मतलब 1 तारीख से 15 तारीख होता है। Second half of the month का मतलब 16 तारीख से last date of the month होता है। ठीक है, मतलब अगर ये चीज़ लिखी हुई कहीं second half of the month लिखा हुआ है तो वहाँ कोई बहस करने की जरूरत नहीं है, 16 तारीख से लेकर के लास्ट डेट तक जाएगा। ओके, क्योंकि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन हो रही है, इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो ऐसे में लोगों के मन में डाउट बनेगा। इसीलिए हर शब्द के मायने हैं और उन मायने को समझ करके रखना जरूरी है बिजनेसमैन के लिए। बिगनिंग ऑफ द मंथ, मैं आपको सामान डिलीवर करूंगा बिगनिंग ऑफ द मंथ, इसका मतलब मैं आपको एक तारीख से दस तारीख के बीच में आपका जो भी गुड्स है उसको डिलीवर कर दूंगा। मिडिल ऑफ द मंथ का मतलब ग्यारह से बीस के बीच में। एंड ऑफ द मंथ इक्कीस तारीख से लेकर के जो भी last date of the month हो, जो भी हो, इकतीस का है तो इकतीस, तीस का है तो तीस, है ना। यह है फर्स्ट हाफ का मतलब एक तारीख से पंद्रह और सेकंड हाफ का मतलब सोलह तारीख से लेकर के लास्ट। थोड़ी सी बात करेंगे इंश्योरेंस के बारे में। जो भी गुड्स जाता है उसका इंश्योरेंस करवाया जाता है, लेकिन कितना करवाया जाता है वो चीज़ बात करेंगे। As per U C P D C six hundred insurance amount should be issued for an amount of one hundred ten percent of C I F value of goods. जब आपको मैंने इंपोर्ट एक्सपोर्ट पॉलिसी पढ़ाई है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पॉलिसी पढ़ाई है, तो भी फ्रेंड्स यहाँ पर सी I F वगैरह का जिक्र, वहाँ एफ ओ बी और सी I F का जिक्र हुआ है, है ना, लेकिन वहाँ पर मैंने आपको डिटेल में नहीं बताया था। यहाँ अब आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो इंश्योरेंस का क्या कॉन्सेप्ट है कि जो भी सी I F है, कास्ट इंश्योरेंस फ्राइट, ये इनको टर्म है, अभी आपको याद होगा ना, कास्ट इंश्योरेंस फ्राइट जो इनको टर्म है, वही इनको टर्म की जो वैल्यू है, मान लीजिए सी I F किसी सामान का जो सी I F value है, मान लीजिए एक लाख रुपए अगर है तो उसका एक सौ दस परसेंट इंश्योरेंस आपको करवाना पड़ेगा। तो एक सौ दस परसेंट कितना हो जाएगा, एक लाख दस हज़ार रुपये का इंश्योरेंस होना चाहिए। तो गुड्स का जो वैल्यू है उसकी सी I F value जितना है उसका एक सौ दस परसेंट जो है इंश्योरेंस होना चाहिए। Currency of insurance policy must be same as currency of LC. अगर LC रुपए में बनी है तो इंश्योरेंस की पॉलिसी भी रुपए में बनेगी, अगर LC डॉलर में है तो इंश्योरेंस भी डॉलर में होना चाहिए। C I F cost insurance freight equal to होता है free on board. Free on board का मतलब आप समझते हैं ना, मैंने बताया था कि जो है सामान सेलर ला देगा, ट्रक ले जा कर के पोर्ट के अंदर, जहाज़ हवाई आपका पानी का जहाज़ उसके बगल अपनी ट्रक खड़े करेगा, उसके अंदर जा इसको सामान को लोड कर देगा। F O B free on board, on board कर देगा, लोड भी कर देगा। तो फ्रेंड जब ये लोड हो जाता है ना तो एफ ओ बी बोलते हैं, ठीक है। सी I F क्या होता है, कास्ट इंश्योरेंस फ्राइट, मतलब सामान लोड होगा प्लस इंश्योरेंस का चार्जेस प्लस मुख्य भाड़ा भी पे करेंगे, जो यहाँ से इस देश से उस देश में समुद्री यात्रा होगी उसका भी, ठीक है ना। तो वही बोल रहा है कि एफ ओ बी का मतलब सामान लोड करना हो गया, फ्राइट का मतलब जो है भाड़ा हो गया यहाँ से वहाँ तक का, इंश्योरेंस का मतलब इंश्योरेंस हो गया, ठीक है। तो सी I F की अगर हम बात करें, कास्ट इंश्योरेंस फ्राइट की बात करें, तो free on board plus freight plus insurance premium तीनों को मिला करके सी I F होता है। Date of insurance must be on or before the date of shipment, ठीक है। तो इंश्योरेंस जो है, इंश्योरेंस की जो डेट होनी चाहिए वो शिपमेंट से पहले या शिपमेंट के डेट की होनी चाहिए, उसके बाद की नहीं होनी चाहिए। मान लीजिए आपने ग्यारह जनवरी को कोई सामान भेजा है दो हज़ार तेईस में, तो इंश्योरेंस ग्यारह जनवरी से पहले का या ग्यारह जनवरी की डेट का होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बारह जनवरी का इंश्योरेंस एक्सेप्टेबल नहीं होगा। क्लियर हो गई मेरी बात, ठीक है। तो इंश्योरेंस के केस में हमने क्या बताया आपको फ्रेंड, U C P D C six hundred कहता है कि जितनी भी गुड्स की सी I F value हो, अगर सी I F value जितनी भी है उसका 110 परसेंट आपको 110 परसेंट जो है आपको इंश्योरेंस करवाने की ज़रूरत होती है। ओके, तो ध्यान रखेंगे सी I F value का 110 परसेंट बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना होगा। इंश्योरेंस पॉलिसी की जो करेंसी हो वही करेंसी एल सी, मतलब एल सी की जो करेंसी हो उसी करेंसी में इंश्योरेंस भी होना चाहिए। अगर इंश्योरेंस एल सी डॉलर में है तो इंश्योरेंस भी डॉलर में ही होना चाहिए। उसके बाद में सी I F value कैसे निकलती है, फ्री ऑन बोर्ड, यानी फ्री ऑन बोर्ड की वैल्यू प्लस उसमें भाड़ा, मतलब जो हवाई जो समुद्री यात्रा का भाड़ा जोड़िए और जो सामान है उसका इंश्योरेंस जोड़िए, ये तीनों चीज़ें जब आप जोड़ते हैं तो वही आपका सी I F होता है। सी I F में कॉस्ट, इंश्योरेंस एंड फ्राइट होता है। तो इंश्योरेंस ये आपका हो गया, फ्राइट ये आपका हो गया और कॉस्ट जो है F O B free on board हो गया। ठीक है, इंश्योरेंस की जो डेट है वो शिपमेंट से पहले या शिपमेंट की डेट की होनी चाहिए। ठीक है, जिस डेट को आपने सामान भेजा है। आपसे हायर रैंक में क्वेश्चन कंफ्यूज करने के लिए भेजा जा, बनाया जा सकता है कि insurance date of the insurance date of goods must be on or before the date of shipment, on or before the date of LC, on or after the date of bill of shipment, है ना, डेट ऑफ शिपमेंट, ऐसे करके आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। तो क्वेश्चन के लिए तैयार रहेंगे। ओके, उसके बाद बात करेंगे BILL OF LADING की, थोड़ा सा समझेंगे BILL OF LADING के बारे में। Bill of lading is a transport document evidencing movement of goods from port of acceptance to port of destination. ठीक है, तो BILL OF LADING क्या होता है, सरलतम भाषा में ये समझ लीजिए, एक ऐसा कागजात जो कि ये बताता है, प्रूव करता है कि सामान एक पोर्ट से लादा गया है और दूसरे पोर्ट पर पहुँच गया है, इस बात का सबूत होता है। Okay, bill of lading is a transport document, ये एक ट्रांसपोर्ट डॉक्यूमेंट होता है जिसमें इस बात का सबूत होता है कि गुड्स का मूवमेंट एक्सेप्टेंस पोर्ट, यानी जिस पोर्ट से सामान को एक्सेप्ट किया गया है, टू पोर्ट ऑफ डेस्टिनेशन पर मूव कर चुका है, मूवमेंट हो चुकी है, इस बात का सबूत होता है। Bill of lading is a receipt issued by shipping company or shipping owner. Bill of lading एक रसीद होती है जिसको शिपिंग कंपनी या शिप का ओनर इशू करता है। उसमें वो स्टेट करता है कि गुड्स क्या-क्या हैं, उसमें क्वांटिटी कितनी है, क्वालिटी कैसी है, उसका डिस्क्रिप्शन, ये सारी चीज़ों के साथ में वो बताता है। Are shipped on specified date through specified vehicle, उसमें ये बताया जाएगा कि इस डेट को ये सामान लाद करके भेजा जा चुका है और इस गाड़ी में जो भी गाड़ी का नाम होगा स्पेसिफाइड व्हीकल, वो भी डिटेल वो BILL OF LADING में देगा। BILL OF LADING में LC का नंबर होना चाहिए इशूइंग बैंक के नाम के साथ, यानी कि गाइडलाइन ये कहती है कि इशूइंग बैंक का नाम और LETTER OF CREDIT का नंबर किसमें होना चाहिए, BILL OF LADING में होना चाहिए। LC should call for ship shipped on board bill of lading, यानी कि बैंक कहता है कि जो है Shipped on board bill of lading अच्छा होता है, प्रेफरेबल होता है। शिप्ड ऑन बोर्ड का मतलब होता है on board, shipped on board में ऑन बोर्ड का मतलब होता है goods have been loaded on ship, जो सामान है उसको शिप में लोड कर दिया गया है उसका मतलब होता है, ठीक है। तो बैंक चाहता है कि LC ऐसी हो जिसमें जो है shipped on board bill of lading present किया जाए। On board bill of shipped on board का मतलब कि जहाज़ को सामान, सामान को जहाज़ पर लाद दिया गया है। Date of shipment should be within date stipulated in L C. L C में जो भी डेट दी जाती है, जितना डेट रेंज दिया जाता है कि अगले 21 दिन में या अगले 20 दिन में हम सामान को शिफ्ट कर देंगे, तो डेट ऑफ शिपमेंट जो है वो विद इन उसके डेट ऑफ डेट रेंज में होनी चाहिए। Bill of lading should be presented to negotiating bank within 21 days of shipment, otherwise it will become stale bill of lading and bank will not accept it, ठीक है। BILL OF LADING को, BILL OF LADING क्या है, एक सबूत है एक्सपोर्ट का, और एक्सपोर्टेड डॉक्यूमेंट को 21 दिन के अंदर में निगोशिएटिंग बैंक के पास, कंफर्मिंग बैंक के पास पहुंचा देना चाहिए, जिस भी बैंक के पास में पेमेंट लेना है 21 दिन के अंदर, क्योंकि इसके बाद ये स्टेल हो जाता है, बासी हो जाता है BILL OF LADING, और इसे बैंक एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। तो BILL OF LADING को 21 दिन के अंदर में प्रेजेंट किया जाना चाहिए। पार्शियल शिपमेंट या ट्रांसशिपमेंट अगर LC में परमिट किया गया है तो क्लियरली जो है BILL OF LADING में ये बात होनी चाहिए। If permitted in LC should be clearly indicated in bill of lading. अगर पार्शियल शिपमेंट या ट्रांसशिपमेंट को अलाउ किया गया है LC में तो उसे BILL OF LADING में लिखा जाना चाहिए। पार्शियल शिपमेंट मैंने आपको बताया, if goods are loaded on different dates from different port but on the same ship, यानी कि जहाज़ में मुंबई में लादा गया, फिर दुबई में लादा गया, फिर सिंगापुर में लादा गया, लेकिन सारा कुछ एक ही जहाज़ पे लादते चले गए, तो इसे पार्शियल शिपमेंट नहीं माना जाता है, ठीक है। डिफरेंट अलग-अलग तारीख पर अलग-अलग पोर्ट, अलग-अलग बंदरगाह से आप सामान को लोड करते हैं, एक ही शिप में अगर करते हैं तो उसे पार्शियल शिपमेंट नहीं माना जाता है। ट्रांसशिपमेंट क्या होता है ये भी देख लीजिए। ट्रांसशिपमेंट का मतलब होता है unloading the one, unloading from one mean of transport and reloading on another mean of transport. मतलब कहने का हवाई जहाज़ से सामान लेकर जाना था, उससे अनलोड किया हवाई जहाज़ से और फिर पानी के जहाज़ पे लोड किया, यानी ट्रांसपोर्ट के एक तरीके से अनलोड किया और दूसरे तरीके पर लोड किया, यानी कि एक हवाई जहाज़ से उतारा और दूसरे हवाई जहाज़ पर नहीं लादा, बल्कि एक हवाई जहाज़ से जैसे मुंबई से सिंगापुर ले गए और सिंगापुर में हवाई जहाज़ से उतार करके एयर, एयर मतलब जो है एयरलाइंस से उतारा हमने, एरोप्लेन से उतारा और इसको लाद दिया जो है किसी शिप में, है ना। यानी कि एक जगह हवाई जहाज़ से यात्रा हुई और एक जगह पानी जहाज़ से यात्रा हुई। तो ट्रांसपोर्ट का अगर मीन बदल जाए सेम सामान को ले जाने के दौरान, तो उसे हम ट्रांसशिपमेंट कहते हैं। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स। पार्शियल शिपमेंट आपको समझ में आ ही गया था पहले ही। ट्रांसशिपमेंट का मतलब हुआ कि मतलब जैसे सामान एक जगह से दूसरी जगह जाना है, लेकिन यहाँ से सामान उठा इंडिया में मान लीजिए शिप पर लादा गया, हवा पानी के जहाज़ पर लादा और ये सिंगापुर पहुँचा। सिंगापुर में आपने सामान को उतारा और यहाँ से हवाई जहाज़ पर लाद करके उड़ा करके जो है यूएस में पहुँचा दिया। तो इसमें क्या हुआ कि आपने एक ही यात्रा को कंप्लीट करने में दो जो है ट्रांसपोर्ट के तरीके यूज कर लिए, तो ऐसे शिपमेंट को ट्रांसशिपमेंट कहा जाता है, ठीक है। तो पार्सल शिपमेंट, ट्रांसशिपमेंट अगर अलाउ है तो उसे क्लियरली BILL OF LADING में लिखा होना चाहिए। Bill of lading should not be claused bill of lading, यानी कि जो BILL OF LADING होना चाहिए वो क्लाज्ड नहीं होना चाहिए, उसमें कोई क्लाज नहीं लगाना चाहिए, बल्कि क्लीन BILL OF LADING होना चाहिए। तो BILL OF LADING कैसा होना चाहिए? क्लीन होना चाहिए, ना कि क्लाज्ड BILL OF LADING होना चाहिए। अब क्लाज्ड BILL OF LADING क्या होता है, क्लीन BILL OF LADING क्या होता है, ये भी समझ लेते हैं। Claused bill of lading friends होता है a bill of lading which contains a clause indicating defective condition of goods or packaging packing is called clause bill of lading. एक BILL OF LADING जिसमें क्लाज है, क्लाज जोड़ा गया है, जिसमें डिफेक्टिव कंडीशन के बारे में बताया गया कि जो सामान है वो ख़राब हो गया है, सड़ गया है, भीग गया है, ठीक है। पैकिंग के बारे में, सामान के बारे में अगर कोई क्लॉज जोड़ दिया जाए तो उसे क्लाज्ड BILL OF LADING कहेंगे। और ऐसे BILL OF LADING को बैंक एक्सेप्ट नहीं करेंगे, क्योंकि बैंक जो है, मैंने आपको बताया ना, गुड्स में नहीं डील करते, बैंक जो है डॉक्यूमेंट्स में डील करते हैं, ओके। और अगर डॉक्यूमेंट में लिख दिया गया है कि गुड्स डिफेक्टेड है तो प्रॉब्लम है। अगर जो है डॉक्यूमेंट में ना लिखा हो और गुड्स सड़ा हुआ हो पूरा पूरा, उससे बैंक को कोई लेना देना नहीं होता है, ओके। तो claused bill of lading bank accept नहीं करते हैं। इसमें एक ऐसी क्लाज लिखी होती है जिसमें बताया जाता है कि जो गुड्स है उसकी पैकिंग ख़राब है या गुड्स ही सामान ही ख़राब है, okay. Clean bill of lading bank accept करते हैं। A bill of lading in which there is no adverse remark on bill of lading about condition of goods or packing, है ना। एक ऐसा BILL OF LADING जिसमें कोई निगेटिव कमेंट ना हो, मतलब जो है सामान के बारे में, उसकी पैकिंग के बारे में, उसकी कंडीशन के बारे में, तो उसे क्लीन BILL OF LADING कहते हैं। A clean bill of lading is issued by shipping company or its agent without any declaration of defective condition of goods, package taken on board, stuffed in container, ठीक है। तो वही क्लीन BILL OF LADING वो जो है इशू किया जाता है शिपिंग कंपनी या उसके एजेंट के द्वारा, जिसमें यह डिक्लेरेशन होता है कि कोई भी जो गुड्स है उसमें कोई डिफेक्टिव कंडीशन नहीं है, जो पैकेज है उसमें कोई डिफेक्ट नहीं है, तो उसे क्लीन BILL OF LADING कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में bank will accept clean bill of lading and do not accept clause bill of lading, है ना। बैंक जो है क्लीन BILL OF LADING पसंद करेगा, क्लाज वाला नहीं लेगा, क्योंकि अगर गुड्स की कंडीशन अच्छी नहीं है, सामान डिफेक्टिव है, तो उसमें पेमेंट मिलने मुश्किल हो जाएगी, इसलिए बैंक ऐसे ऐसे BILL OF LADING को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं। Receipt for shipment bill of lading not acceptable. इसके अलावा रिसिप्ट फॉर शिपमेंट जो है BILL OF LADING भी एक्सेप्ट नहीं करता है bank. Received bill of a received bill of lading is a document issued by carrier as evidence of receipt of goods for shipment. It, it is given before the vessel loading and is not an onboard bill of lading, ठीक है। तो रिसीव्ड BILL OF LADING एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो कि कैरियर के द्वारा इशू किया जाता है कि जो है एक सबूत होता है कि गुड्स को जो है शिपमेंट के लिए रिसीव कर लिया गया है, यानी सामान को अभी वेसल में लोड नहीं किया गया है, ठीक है, सामान को अभी लोड नहीं किया गया है लेकिन जो है शिपमेंट के लिए हमें रिसीव हो गया है, उसे received for shipment bill of lading कहते हैं। तो बैंक जो है on board bill of lading accept करते हैं। ध्यान दीजिए, अगर शुरू में याद हो, on board bill of lading bank prefer करते हैं, ये बात कही गई थी, यानी कि सामान बोर्ड मतलब जहाज़ पर लद जाए ऐसा ज़्यादा पसंद करते हैं। इसका मतलब अगर रिसीव्ड फॉर शिपमेंट है, ऑन बोर्ड नहीं है, तो इसे एक्सेप्ट नहीं करेगा। Okay, charter party bill of lading is also not acceptable. Charter party bill of lading भी बैंक एक्सेप्ट नहीं करते हैं। Charter party bill of lading क्या होता है? A charter party bill of lading is an agreement between charterer person who hire the ship and vessel owner, ठीक है। तो चार्टर पार्टी वो जो BILL OF LADING होता है वो एक एग्रीमेंट होता है किसके बीच में, चार्टरर यानी जिस व्यक्ति ने इस जहाज़ को हायर किया है और जिसकी जहाज़ है उनके बीच में एक एग्रीमेंट होता है। Vessels charterer issues the document to shipper, a person or company that transports or receive goods by sea, land or air for the goods shipped on board of vessel, ठीक है। तो बस इतना ध्यान रखिए, इतना ज़्यादा कहानी की ज़रूरत नहीं है। चार्टर BILL OF LADING को बैंक जो है एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। तो BILL OF LADING में बहुत सारी बातें हमने समझी, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है फ्रेंड्स। BILL OF LADING एक ऐसा सबूत होता है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जो कि बताता है कि हाँ जो है गुड्स को एक पोर्ट पे एक्सेप्ट किया गया है और उसको जो है जहाज़ पर लाद करके दूसरे पोर्ट पर भेज दिया गया है, ठीक है। BILL OF LADING कौन इशू करता है? शिपिंग कंपनी करती है या शिप का ओनर करता है, जिसमें वो गुड्स के बारे में पूरा डिटेल बताता है, क्वांटिटी, क्वालिटी, डिस्क्रिप्शन बताएगा ना, इसीलिए क्लॉज्ड BILL OF LADING वगैरह आ जाते हैं, ठीक है। इसमें बताया जाता है कि इसको शिफ्ट इस डेट पर किया गया है, इस गाड़ी इस वेसल के द्वारा किया गया है, कौन से हवाई जहाज़ से, कौन से जो है पानी के जहाज़ से भेजा गया वो भी बताता है। BILL OF LADING में LC का नंबर और इशूइंग बैंक का नाम होना चाहिए। बैंक जो है प्रेफर करते हैं shipped on board bill of lading, shipped on board bill of lading को प्रेफर करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें सामान जो है जहाज़ पर लद चुका होता है। ऑन बोर्ड का मतलब जो यहाँ ऑन बोर्ड है उसका मतलब होता है गुड्स को शिप में लोड कर दिया गया है। डेट ऑफ शिपमेंट जो है, जो LC में डेट स्टिपुलेट की गई है उसी के विद इन रेंज में होनी चाहिए, उसके बाद नहीं होनी चाहिए। BILL OF LADING जो डॉक्यूमेंट है इसको निगोशिएटिंग बैंक को 21 दिन के अंदर में शिपमेंट के प्रेजेंट कर दिया जाना चाहिए, अदरवाइज इसे स्टेल BILL OF LADING कह देंगे, बासी BILL OF LADING कहेंगे और उसे बैंक एक्सेप्ट नहीं करेगा। पार्सल शिपमेंट और ट्रांसशिपमेंट अगर बैंक ने अलाउ किया है LC में तो उसे BILL OF LADING में लिखा जाना चाहिए। पार्सल शिपमेंट तब नहीं मानेंगे जब एक ही जहाज़ पर सामान को डिफरेंट डिफरेंट डेट पर डिफरेंट डिफरेंट पोर्ट से लोड किया जाए तो उसे पार्सल शिपमेंट नहीं मानते हैं। ट्रांसशिपमेंट क्या कहते हैं? एक मतलब ट्रांसपोर्ट के एक तरीके से सामान को उतारा गया और फिर दूसरे मेथड से लाद करके पहुंचाया गया डेस्टिनेशन पर, तो उसे ट्रांसशिपमेंट कहते हैं। यानी कि पहले एयर एरोप्लेन से सामान को भेजा गया, फिर जो है शिप से सामान को भेजा गया। तो इसे एक ट्रांसपोर्ट मेथड से उतार करके दूसरे ट्रांसपोर्ट मेथड पर लाद करके सामान को पहुंचाना ट्रांसशिपमेंट कहलाता है। बैंक जो है क्लास्ड BILL OF LADING को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। काफ़ी सारे हैं, देखिए क्लीन BILL OF LADING को ज़्यादा एक्सेप्ट करते हैं, ना तो क्लास्ड करते हैं ना चार्टर पार्टी करते हैं, ठीक है। तो bill of lading should not be claused bill of lading. अब क्लास्ड BILL OF LADING क्या होता है? क्लास्ड BILL OF LADING वो होता है जिसमें गुड्स डिफेक्टिव है, उसकी कंडीशन के बारे में डिटेल दी हुई होती है कि गुड्स यानी कि जो सामान है वो सड़ा गला हुआ है, उसकी पैकिंग ख़राब है, तो उसे क्लास्ड BILL OF LADING कहते हैं। अगर BILL OF LADING में ऐसा लिख दिया जाए तो उसे क्लास्ड BILL OF LADING कहेंगे। क्लीन BILL OF LADING उसे कहेंगे जिसमें जो है कोई एडवर्स रिमार्क ना हो, गुड्स की कंडीशन यानी कि जो है सामान सही है, पैकिंग सही है, ऐसा लिख दिया जाए या कुछ लिखा ही ना जाए तो उसे क्लीन BILL OF LADING कहते हैं। बैंक जो है clean of bill, clean bill of lading को एक्सेप्ट करते हैं और क्लास BILL OF LADING को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। Received for shipment bill of lading accept नहीं किया जाता है। रिसीव्ड फॉर शिपमेंट मतलब सामान को रिसीव कर लिया गया है शिपमेंट के लिए, लेकिन अभी ऑन बोर्ड नहीं किया गया है, जहाज़ पर लादा नहीं गया, तो ऐसे BILL OF LADING को एक्सेप्ट नहीं करता है। Charter party bill of lading को भी बैंक एक्सेप्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, ना तो claused bill of lading accept करेंगे हम, ना रिसीव्ड फॉर शिपमेंट एक्सेप्ट करेंगे, ना charter party bill of lading accept करते हैं। इनवाइस, इनवाइस के मतलब ये सारी बातें हम पहले भी कर चुके हैं, थोड़ा सा उसी को एक तरीके से रिवाइज कर रहे हैं। इनवाइस के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। An invoice is a commercial document and is a basic necessity of trade document, है ना। तो एक कमर्शियल डॉक्यूमेंट होता है इनवाइस और ये बेसिक आवश्यकता होती है ट्रेड डॉक्यूमेंट के तौर पर, ठीक है। ट्रेड करना है तो इनवाइस, देखिए कोई भी सामान आप परचेज करने जाते हैं दुकान पर तो आपको इनवाइस दी जाती है। बड़ा सामान कह रहा हूँ, परचून की दुकान से टूथपेस्ट खरीदने के दौरान <laughs> इनवाइस नहीं मिलती है। बड़े सामान आपने फ्रिज खरीदी, वॉशिंग मशीन खरीदी, कुछ ऐसा सामान आप परचेज करेंगे, इवन वहाँ भी मिलेगी, टूथपेस्ट वाली दुकान पे भी मिलेगा, बट जब आप कहते हैं तब वो देते हैं, अदरवाइज नहीं देते हैं। Okay, it is prepared by beneficiary giving details of goods like quantity, number of unit, weight and total amount of goods, ठीक है। तो इसे बेनिफिशरी द्वारा तैयार किया जाता है, यानी सेलर द्वारा तैयार किया जाता है। उसमें गुड्स यानी कितना क्वांटिटी कितनी है, कितनी नंबर ऑफ यूनिट है, कितना वजन है, टोटल कितने रुपए का सामान है, कितने डॉलर का सामान, ये बात लिखी हुई होती है। LC में अगर जो है ये बात हम पहले भी कर चुके हैं कि अगर इनवाइस में ऑन अबाउट या अप्रॉक्सीमेट शब्द जोड़ दिया जाए तो प्लस माइनस टेन परसेंट का जो है हम डिफरेंस अलाउ करते हैं। अगर क्वांटिटी ऑफ गुड्स जो है LC में लिखी ही नहीं है बल्कि कहीं और लिखी हुई है तो प्लस माइनस फाइव परसेंट का वेरिएशन हम क्वांटिटी में अलाउ करते हैं। ये दोनों बातें मैं पहले आपको बता चुका हूँ, तो ये हमने एक तरीके से रिवीजन किया हुआ है। जो भी बातें मैंने अभी तक बताई थी ना, थोड़ा सा समरी करते हैं। अमाउंट में अगर अबाउट या अप्रॉक्सीमेट लिखा है तो प्लस माइनस टेन परसेंट का अलाउ करेंगे। क्वांटिटी अगर LC में लिखी ही नहीं बल्कि इनवाइस में BILL OF LADING वगैरह में लिखी है तो प्लस माइनस फाइव परसेंट का अलाउ करेंगे। डॉक्यूमेंट को रिव्यू करने के लिए कन्फर्मिंग बैंक, इशूइंग बैंक और निगोशिएटिंग बैंक को फाइव बैंकिंग डेज दिए जाते हैं। एक्सपायरी डेट अगर हॉलीडे पर है तो नेक्स्ट बैंकिंग डे पर जो है जो है LC को निगोशिएट किया जाता है। इंश्योरेंस जो है C I F cost insurance और फ्राइट का 110 परसेंट होना चाहिए। ट्रांसपोर्ट डॉक्यूमेंट को सबमिट करने के लिए डेट ऑफ सबमिट से 21 दिन के अंदर अंदर इसे सबमिट किया जाना चाहिए। एक लास्ट बात करेंगे और इसके बाद में हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होगा। सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन, ठीक है, इसमें मतलब LC जो है आप ये समझ लीजिए कि I hope कि अगर आप इस लेक्चर को बहुत अच्छे से देख करके जाते हैं और कंफ्यूज नहीं होते हैं तो आपके हाथ से जाएगा नहीं। सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन क्या होता है, किस कंट्री से गुड्स को ओरिजिनेट हुआ है, ओरिजिनेशन हुआ है, उसी को बताने के लिए सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन होता है। Certificate of origin determines the origin of goods. किस कंट्री से गुड्स को लादा गया है, बनाया गया है, उसी को पता करने के लिए सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन इशू किया जाता है। It must be issued by independent authority, जैसे chamber of commerce, informing about origin of goods, value of goods, invoice number, bill of lading number, ये सारी डिटेल के साथ सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन। तो सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन आपको क्या बताता है अगर आपसे पूछा जाए, किस कंट्री से, ईरान से सामान आ रहा है, इराक से सामान आपका आ रहा है, कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है गुड्स, उसके बारे में सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन से पता चलता है। कई देश ऐसे होते हैं फ्रेंड जिनमें टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, तो वैसे देशों के जो है सामान को इंपोर्ट करने पर रोक लगी होती है, ठीक है। तो उस केस में सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन है ना, सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन जो है अगर देख लिया जाता है कि हाँ पता चला कि इस कंट्री से आ रहा है जहाँ पर टेररिस्ट एक्टिविटीज़ वगैरह हो रही है और ये बैन है, तो उस एक्स उस सामान को अलाउ नहीं किया जाता है अपने देश में इंपोर्ट करने के लिए। इसी काम में आता है सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन, ठीक है। तो पता चलता है किस कंट्री से सामान ओरिजिनेट हुआ है, उसी के बारे में डिटेल में बात करते हैं हम सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन में, ठीक है फ्रेंड। तो लगभग लगभग लेटर ऑफ क्रेडिट से रिलेटेड जितनी भी बातें थी, इंपॉर्टेंट बातें थी, सारी की सारी पूरे लेक्चर में हमने कवर की हुई हैं। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा, ठीक है। लाइक वगैरह अगर कर सकते हैं तो थोड़ा सा टाइम निकाल करके करिए। Thank you so much friends.